Hello everyone, welcome to the drill master. आज के इस वीडियो लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं, आपने देख ही लिया होगा ऊपर लिखा हुआ, properties of the engineering materials. अब ये डिस्कस करने से पहले मैं आप लोगों से एक सवाल पूछना चाहता हूँ। वो सवाल ये है कि अगर मैं उन सभी मटेरियल्स को आपको प्रोवाइड करूँ जिनकी ज़रूरत पड़ती है किसी एक बिल्डिंग को कंस्ट्रक्ट करने के लिए, तो how you will use each and every material into the construction. ये सवाल है आप लोगों के लिए। तो इसका आंसर आप लोगों को सोचना है। इसका आंसर आप लोग जो भी प्रोवाइड करेंगे, जो भी देंगे, जो भी सोचेंगे, that will help you to know the chapter better. So अगर मेरे से आंसर जानना है तो वो आपको मिलेगा म्यूजिक के उस पार। सो, मिलते हैं। सो वेलकम बैक। हम डिस्कस कर रहे थे एक सवाल जो मैंने आप लोगों को म्यूज़िक से पहले पूछा था। उस पर्टिकुलर क्वेश्चन का आंसर बच्चों ये है कि आपको अगर मैं सारे के सारे मटेरियल प्रोवाइड भी कर दूं और आपको यूज़ करना हो उन मटेरियल को फर्दर कंस्ट्रक्शन करने के लिए किसी हाउस की, किसी बिल्डिंग की, किसी एक पर्टिकुलर ऑफिस की या किसी एक रेस्टोरेंट की, किसी भी तरीके की बिल्डिंग को कंस्ट्रक्ट करने के लिए आपको होनी चाहिए प्रॉपर नॉलेज उन मटेरियल्स की। अब उन मटेरियल्स की नॉलेज में आता है कि आप लोगों को हर एक मटेरियल की प्रॉपर्टीज़ का पता होना चाहिए, उनके करेक्टरिस्टिक्स का पता होना चाहिए, ताकि आप लोग उन मटेरियल्स को जब यूज़ करें तो आप लोग पहले पूरी कंडीशंस का पता लगाएं कि इस कंडीशन में ये वाला मटेरियल यूज़ होगा और इस कंडीशन में ये वाला मटेरियल यूज़ होगा और ये कंडीशन में कोई भी मटेरियल यूज़ नहीं हो सकता, so we will use some different type of combinations to use the material into that particular condition. अब आप लोगों को ये चीज़ अगर विजुअलाइज नहीं हो पा रही है या आप सोच नहीं पा रहे हैं तो मैं आप लोगों को बताता हूँ कि जैसे अगर आपको कोई एक ड्यूरेबल स्ट्रक्चर बनाना है, ड्यूरेबल स्ट्रक्चर का मतलब कोई एक ऐसा घर जो बहुत सालों तक चलता रहे, बहुत सालों तक ऐसा ही रहे जैसे आप लोग उसको बनाएंगे। आप घर बार-बार नहीं बनाते हैं, आप कोई बिल्डिंग्स जो अपने रहने के लिए या मेनली रेजिडेंशियल बिल्डिंग्स जो बनाई जाती हैं बार-बार नहीं बनती हैं, तो इसीलिए वो बिल्डिंग्स ज़रूर ज़रूर ड्यूरेबल होनी चाहिए। तो ड्यूरेबिलिटी के लिए आप कोई एक ऐसा मटेरियल यूज़ करना चाहेंगे जो एक्चुअली में वेदर कंडीशंस से अफेक्ट ना होता हो। वेदर कंडीशंस का मतलब यानी कि आप जानते हैं कि हमारे एनवायरनमेंट में धूप भी पड़ती है घर के ऊपर, छाँव भी आती है, बारिश भी पड़ती है, हवा भी आती है, रात भी होती है, ठंड भी होती है, कई बार बर्फ़ भी पड़ती है। तो अलग-अलग कंडीशंस में आपके घर को रहना है। आपने कभी अपना खुद का अगर कोई एक लकड़ी का कोई भी मटेरियल अगर छत पे छोड़ दिया हो, जैसे कि मैं आपको बताता हूँ अपने एक्सपीरियंस के थ्रू कि हम जब छोटे थे तो क्रिकेट का बैट मैंने छत पर छोड़ दिया था। अब क्रिकेट का बैट काफ़ी दिनों तक छत पर पड़ा रहा। अब वो जो बैट है बारिश में भी भीगा, धूप भी उस पर पड़ी, हवा भी चली होगी, तो इन अलग-अलग कंडीशंस में वो लकड़ी का बैट पड़ा रहा। क्रिकेट बैट की मैं बात कर रहा हूँ। तो वो बैट काफ़ी दिनों तक जब पड़ा रहा तो उसमें क्रैक्स डेवलप हो गए। That means that particular material is not durable. लेकिन अगर हम कंक्रीट की बात करें या कोई मेटल की बात करें तो they are much much durable than the wood. So ऐसे ही ये जो हम ड्यूरेबिलिटी की बात कर रहे हैं, it is one of the property और one of the characteristic that we will discuss in today's class. So आप लोगों को सारे के सारे मटेरियल प्रोवाइड भी अगर कोई कर देना तो आप लोगों को प्रॉपरली प्रॉपर्टीज़ का मालूम होना चाहिए कि किस पर्टिकुलर मटेरियल की क्या प्रॉपर्टी है और उसको किस पर्टिकुलर कंडीशन के लिए यूज़ किया जाना चाहिए। I hope आप लोगों को काफ़ी हद तक पिक्चर क्लियर हुई होगी। अब प्रॉपर्टीज़ को डिस्कस करना क्यों ज़रूरी है? प्रॉपर्टीज़ को डिस्कस करना बच्चों इसलिए ज़रूरी है कि आप जानते हैं कि जो बिल्डिंग मटेरियल्स है वो एक्चुअली में बहुत ज़्यादा कॉस्टली भी होते हैं, नहीं भी होते, इजीली अवेलेबल भी हो जाते हैं कई बार। लेकिन अगर आप लोगों को प्रॉपर उनका नॉलेज नहीं है तो it will cost you a lot. So अगर कोई एक ऐसा ओनर या कोई एक ऐसा इकोनॉमिस्ट, इकोनॉमिस्ट का मतलब वो जो एक्चुअली किसी कंट्री के अन्नदाता होते हैं, जैसे कि हमारे इंडिया में अंबानीज या फॉरेन कंट्रीज़ में आप देखते होंगे जेफ बेजोस, तो ये बड़े-बड़े नाम हैं जिनके पास बहुत पैसा है। इन लोगों के पास एक्चुअली में जो पैसा है ये मोस्टली अपने एक सेक्टर में इन्वेस्ट करते हैं, मटेरियल सेक्टर में। तो मटेरियल सेक्टर में अगर इन लोगों को अगर खुद से नॉलेज हो मटेरियल की प्रॉपर्टीज़ की, तो ये काफ़ी हद तक पैसा बचा सकते हैं किसी भी कंट्री की इकोनॉमी का, किसी भी इकोनॉमी को काफ़ी हद तक ये सेव कर सकते हैं। जैसे कि आप लोग को एग्जांपल दूं तो आप लोग अगर ये, अगर आप लोग को ये बात मालूम है तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं मालूम है तो मैं आपको बताता हूँ। आप लोग ये जानकर हैरान होंगे कि हवा और पानी के बाद सबसे ज़्यादा यूज़ किए जाने वाला जो मटेरियल है हमारी इस धरती पर वो है कंक्रीट, जिससे घर बनते हैं, जिससे डैम्स बनते हैं, जिनसे रोड्स बनते हैं। ये जो मटेरियल है सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है हवा और पानी के बाद। सोचो कितना ज़्यादा पैसा उस पर लगता होगा। सो, इसीलिए मैं कहता हूँ कि वर्ल्ड्स इकोनॉमी और a country's economy largely based on the properties of the material. So मैं अब बात करता हूँ इन टर्म्स ऑफ एग्ज़ाम। अब अगर मैं बात करूँ कि भाई एग्ज़ाम में ये जो चैप्टर है प्रॉपर्टीज़ ऑफ Engineering Material किस हद तक इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। देखो बच्चों, मैं आपको साफ-साफ बता दूं कि ये चैप्टर आप लोगों के एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए अगर तो इतना इम्पोर्टेंट चाहे ना हो, इससे क्वेश्चंस आप लोगों को प्रीवियस ईयर में इतने क्वेश्चंस ना पूछे गए हों, लेकिन फिर भी आप लोगों के अंडरस्टैंडिंग के लिए ये जो चैप्टर है बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। आप लोगों को अगर खुद से कोई सेल्फ स्टडी करनी हो किसी एक टॉपिक की बिल्डिंग मटेरियल्स में, तो आप लोग बहुत बार प्रॉपर्टीज़ ऑफ Engineering Material से गो थ्रू होंगे। आप लोगों को अगर प्रॉपर्टीज़ के बारे में ना पता होगा तो आप उस पर्टिकुलर वर्ड को स्किप कर देंगे। सो that's why इस पर्टिकुलर चैप्टर में जो प्रॉपर्टीज़ हैं उनको डिस्कस करना बहुत बहुत ज़रूरी है। अब इसकी इंट्रोडक्शन के बारे में बहुत बातें हो गई, अब ज़रा एक बार देख लेते हैं कौन-कौन सी प्रॉपर्टीज़ होती हैं Engineering Materials की। So one by one discuss करते हैं कौन-कौन सी प्रॉपर्टीज़ होती हैं Engineering Materials की। सो यहाँ पर हम हेडिंग डाल देते हैं properties of Engineering Materials. Properties of Engineering Materials में बच्चों, प्रॉपर्टीज ऑफ Engineering Materials में सबसे पहली प्रॉपर्टी है फिजिकल प्रॉपर्टी। फिजिकल प्रॉपर्टी का मतलब बच्चों ये है, फिजिकल प्रॉपर्टी का मतलब बच्चों ये है कि अगर हम किसी एक मटेरियल को नेचर में एज it is देख रहे हैं तो जो उसकी प्रॉपर्टीज हैं उन प्रॉपर्टीज को बोला जाता है physical property. The property which shows the physical characteristic or the physical nature of a material is known as a physical property. Example, example के तौर पर किसी भी एक मटेरियल की डेंसिटी या किसी भी एक मटेरियल का जो उसका एक्चुअली में पोरस स्ट्रक्चर है जो हम इंडिकेट करते हैं एक प्रॉपर्टी के थ्रू, जिसको बोला जाता है पोरोसिटी। या जो हमने स्टार्टिंग में बात किया था ड्यूरेबिलिटी के बारे में, ड्यूरेबिलिटी इज ऑल्सो अ कैरेक्टरिस्टिक और a property which is a physical property. So इसके बाद नेक्स्ट प्रॉपर्टी है MechanicalProperties. MechanicalProperties. अब MechanicalProperties बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट, वैसे तो ये दोनों की दोनों प्रॉपर्टीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं एक सिविल इंजीनियर के लिए। सिविल इंजीनियर के लिए बात कर रहे हैं हम MechanicalProperties की, तो बच्चों MechanicalProperties बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्यों है? बिकॉज अगर हम किसी भी एक मटेरियल के ऊपर कोई एक लोड अप्लाई करते हैं, कोई भार डालते हैं किसी भी एक मटेरियल के ऊपर, तो उस भार की वजह से जब वो मटेरियल कोई बिहेवियर शो करेगा, उस बिहेवियर, उस प्रॉपर्टी को हम बोलते हैं MechanicalProperties. जैसे कि अगर मैं किसी एक चेयर के ऊपर बैठता हूँ तो वो जो चेयर पर मेरी बॉडी की वजह से जो भार आएगा, जो वेट लगेगा, उस वेट की वजह से जो उस चेयर के कॉलम्स होंगे दे विल गेट कंप्रेस्ड। तो वो जो कंप्रेशन उस पर्टिकुलर कॉलम पर लग रही है, उस कंप्रेशन को झेलने के लिए जो प्रॉपर्टी वो मटेरियल शो करेगा उसको बोला जाता है MechanicalProperties. एग्जाम्पल के तौर पर MechanicalProperties के एग्जाम्पल्स हैं इलास्टिसिटी, प्लास्टिसिटी, देन क्रीप। ये फर्दर कुछ एग्जाम्पल्स हैं MechanicalProperties के जिनको हम डिटेल में आगे फर्दर डिस्कस करेंगे, इसीलिए मैं इनको जस्ट ओवरव्यू दे रहा हूं। देन इसके बाद है केमिकल प्रॉपर्टीज। बच्चों केमिकल प्रॉपर्टीज भी बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन इसके बारे में समझना बहुत इंपॉर्टेंट है ये बात कि अगर हम किसी एक मटेरियल की बात कर रहे हैं तो वो मटेरियल जब किसी दूसरे मटेरियल के साथ रिएक्ट करता है तो उस पर्टिकुलर, जब हम किसी एक मटेरियल को मिक्स करते हैं एक दूसरे के साथ तो मिक्सचर में वो एक दूसरे के साथ रिएक्ट करने की कोशिश करते हैं। तो उस पर्टिकुलर रिएक्शन से हो सकता है कि दोनों के दोनों मटेरियल को कोई ना कोई इफेक्ट पड़ता हो हार्मफुल तरीके से, या हो सकता है किसी एक ही मटेरियल को इफेक्ट पड़ता हो हार्मफुल तरीके से। एग्जाम्पल के तौर पर अगर मैं, अगर मैं हमारे कंक्रीट स्ट्रक्चर्स में स्टील का यूज़ करता हूँ तो कई बार देखा गया है कि उस स्टील को जंग लग जाता है, उस स्टील की कोरोजन हो जाती है। तो that particular phenomena is actually a chemical property. ऐसे ही केमिकल प्रॉपर्टीज़ के और भी एग्जाम्पल्स हैं, जैसे कि एसिडिटी या अल्कलिनिटी, या इसके अलावा किसी एक पर्टिकुलर मटेरियल के केमिकल कंपोजिशन को टेस्ट करना, वो भी केमिकल कैरेक्टरिस्टिक्स ही उस पर्टिकुलर मटेरियल के शो करता है। So this property is also a very important property. Then इसके बाद में नेक्स्ट प्रॉपर्टी है इलेक्ट्रिकल प्रॉपर्टी। बच्चों, electrical property is also very important to the people who are doing the electrical engineering, या जो इलेक्ट्रिकल फील्ड के लोग हैं उनके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये वाली प्रॉपर्टी। एक्चुअली में जो हम ये सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं ना बिल्डिंग मटेरियल्स, ये एक्चुअली में सब्जेक्ट का नाम है engineering Materials. ये engineering Materials हर एक इंजीनियर को पढ़ना पड़ता है, because हर एक इंजीनियर कोई ना कोई मटेरियल यूज़ करेगा अपनी फील्ड में और उस मटेरियल की कुछ ना कुछ प्रॉपर्टीज़ होंगी। सिविल इंजीनियर के लिए जो प्रॉपर्टीज़ इंपॉर्टेंट है मटेरियल्स की, वो स्टार्टिंग की दो हैं, इन्हीं को आगे हम फर्दर डिटेल में डिस्कस करेंगे, लेकिन अभी के लिए यहाँ पर हम डिस्कस कर रहे हैं इलेक्ट्रिकल प्रॉपर्टी के बारे में। तो इलेक्ट्रिकल प्रॉपर्टी का मतलब ये है कि अगर कोई एक पर्टिकुलर मटेरियल जब उससे हम करंट पास करने की कोशिश करें तो उस पर्टिकुलर करंट को वो कितना रेजिस्ट करता है या कितना कंडक्ट करता है, वो जो प्रॉपर्टी शो करेगा material, that property is known as the electrical property. Example के तौर पर कंडक्टिविटी ऑफ अ मटेरियल या रेजिस्टिविटी ऑफ अ मटेरियल या dielectric strength of a material, this is known as the electrical property. समझे बात को? अगर मैं आप लोगों से पूछूं, आप लोगों से वैसे ही एक जनरल नॉलेज का क्वेश्चन है, जीके आप लोगों की भी बेहतर होगी, मैं आप लोगों से वैसे एक सवाल पूछता हूं, सबसे ज़्यादा कंडक्टिव या सबसे ज़्यादा अच्छी इलेक्ट्रिकल प्रॉपर्टी शो करने वाला मटेरियल कौन सा है? या आप ऐसे भी सो-, सोच सकते हैं, जो मैं सवाल पूछ रहा हूं, कि आपके घरों में जो हाउस होल्ड वायरिंग की जाती है, वो वायरिंग के लिए कौन सा मटी-, कौन सा मेटल यूज़ किया जाता है? वायर्स में जो मेटल यूज़ करते हैं जनरली कौन-कौन से मेटल्स को यूज़ किया जाता है वायरिंग करने के लिए, हाउस होल्ड वर्क्स के लिए?
आप लोग सोचिए इस क्वेश्चन के आंसर को, हम तब तक नेक्स्ट प्रॉपर्टी डिस्कस करते हैं। नाम लिख लेता हूं मैं जस्ट, प्रॉपर्टी को डिस्कस बाद में करेंगे इस क्वेश्चन का आंसर करने के बाद। नेक्स्ट प्रॉपर्टी है मैग्नेटिक प्रॉपर्टी। अब बच्चों जो मैंने अभी आप लोगों को सवाल पूछा, देखिए हाउस होल्ड वर्क्स के लिए जो वायरिंग की जाती है उसके लिए सबसे ज़्यादा अच्छा जो मटेरियल कंसिडर किया जाता है वो है कॉपर वायर्स। देन उसके बाद में हम जनरली यूज़ करते हैं, हम जनरली यूज़ करते हैं एल्यूमिनियम वायर्स। उसके बाद में हम यूज़ कर सकते हैं सिल्वर वायर्स। सिल्वर मतलब चांदी के जो मटेरियल होता है, चांदी एक मेटल है, उस चांदी के मेटल को भी यूज़ किया जा सकता है। हम ये जानते हैं कि चांदी महंगा होता है, एक्सपेंसिव होता है, that's why we do not usually do the wiring by this particular metal. और कॉपर भी लगभग महंगा होता है as compare to the aluminium, इसीलिए ज़्यादातर अगर हम देखें कि जो वायरिंग की जाती है और सस्ती भी हो तो वो एल्यूमिनियम की होती है, लेकिन जो कॉपर वायर्स होती हैं वो बेस्ट कंसिडर की जाती हैं for the, for the electrical works. ठीक, देन अब हम डिस्कस करते हैं मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज़ के बारे में। देखिए बच्चों, मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज़ एक्चुअली में वो प्रॉपर्टीज़ होती हैं when a material is actually put into a particular environment where the magnetic field is there. Magnetic field का मतलब जब आप लोग जानते हैं कि मैग्नेट, मैग्नेट देखा होगा आप लोगों ने, मैग्नेट की क्या प्रॉपर्टीज होती हैं। मैग्ने-, मैग्नेट के एक्चुअली में दो पोल्स होते हैं, north poles and south poles, और वो उसके अकॉर्डिंग एक्चुअली में एक मैग्नेटिक फील्ड इंड्यूस करता है। उस मैग्नेटिक फील्ड की वजह से अगर कोई एक मेटल या कोई एक मटेरियल अफेक्ट होता है तो that particular material is showing the magnetic property. So उस मैग्नेटिक प्रॉपर्टी की वजह से कुछ ना कुछ इफेक्ट क्रिएट होते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर अगर आप लोगों को मैं बताऊं, आप लोगों ने सर्वेइंग पढ़ा होगा, आप लोग सर्वेइंग पढ़ चुके हैं या पढ़ा होगा, आप लोगों ने सुना होगा कि जब हम कभी, जब भी कब हम, जब भी, जब भी कभी हम एक्चुअली में सर्वेइंग कर रहे होते हैं तो सर्वेइंग में हमारे जो डाटा होता है, हमारे जो रीडिंग्स होती हैं, उनमें एक्चुअली में प्रॉब्लम्स क्रिएट होती हैं ड्यू टू द कंपास। जो कंपास यूज़ की जाती है ना डायरेक्शंस के लिए कि भाई इस डायरेक्शन में हमको रीडिंग नोट करनी है, तो कई बार क्या होता है कि ज़मीन में कोई एक मैग्नेटिक मेटल या आयरन या कोई भी, कोई भी एक मैग्नेटिक मटेरियल, कोई भी एक ऐसा मटेरियल जो मैग्नेटिक फील्ड की वजह से अफेक्ट हो रहा हो या मैग्नेटिक फील्ड को अट्रैक्ट कर रहा हो, तो उसकी वजह से रीडिंग्स एक्चुअली में डिफ्लेक्ट हो जाती हैं। सो, यहाँ पे हमारा एक एप्लीकेशन सामने आ रहा है कि जब भी कंपास के लिए जो मटेरियल यूज़ किया जाएगा तो वो एक्चुअली में ध्यान रखा जाए कि इन्वायरमेंट में आसपास कोई भी एक ऐसा मेटल ना मौजूद हो जिसकी वजह से हमारी रीडिंग्स में कुछ ना कुछ डिफ्लेक्शंस या डेविएशंस आएँ। समझे बात? तो यहाँ पर मैग्नेटिक प्रॉपर्टी के एक्चुअली में और पर्पस क्या है? देखिए, जो हम जनरेटर्स यूज़ करते हैं या ट्रांसफॉर्मर्स यूज़ करते हैं उनमें बड़े-बड़े मैग्नेट्स यूज़ किए जाते हैं। आपके लैपटॉप्स में, आपके एक्चुअली में जो टेबलेट्स होती हैं या मोबाइल फ़ोन्स होते हैं उनमें भी मैग्नेट्स का यूज़ किया जाता है। सो, ये जो प्रॉपर्टी है मैग्नेटिक फील्ड के थ्रू, वो प्रॉपर्टीज़ हैं जो एक्चुअली में इंपॉर्टेंट है। जैसे कि एग्जांपल के तौर पर हिस्टेरिसिस या कोएर्सिव फोर्स या paramagnetism, these are the properties which are known as the magnetic properties. They are very very important when we talk about the generators, when we talk about the transformers. लेकिन एज अ सिविल इंजीनियर इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन फिर भी मैं प्रॉपर्टीज़ के नाम लिख रहा हूँ which are generally are the properties of the engineering materials. Then इसके बाद हम डिस्कस करेंगे नेक्स्ट प्रॉपर्टी जिसका नाम है ऑप्टिकल प्रॉपर्टी। ऑप्टिकल प्रॉपर्टी का मतलब क्या है? अगर किसी एक मटेरियल के ऊपर कोई भी लाइट अगर पड़ती है, दैट लाइट विल एक्चुअली, अगर जैसे कि आप देख रहे होंगे कि मोबाइल फ़ोन या जो मैंने लाइटिंग यूज़ कर रखी है वो बोर्ड के ऊपर पड़ रही है, वो बोर्ड के ऊपर जो लाइटिंग पड़ रही है तो आपको लगभग क्लियर दिखाई दे रहा है। तो मैंने एक्चुअली में लाइटिंग को प्रॉपरली सेट किया है ताकि एक चमक ना पड़े हमारी आंखों पे, या एक जगह पर शार्पनेस या ब्राइटनेस ज़्यादा ना बढ़ जाए। तो ये जो ब्राइटनेस है या जो कॉन्ट्रास्ट है या जो शार्पनेस है या जो ब्लर हो जाता है कई बार कोई मटेरियल, तो ये these are the properties of the of the optical properties. So यहाँ पर इसके अलावा आपने ये भी देखा होगा कि कई बार क्या होता है कि हम जब भी किसी एक मटेरियल के ऊपर कोई लाइट डालते हैं, that light get sometimes reflected, या वो जो लाइट है कई बार पास हो जाती है, रिफ्रैक्ट हो जाती है, थोड़ी सी डिफ्लेक्ट हो जाती है। तो these are the properties which are known as the optical properties. ये प्रॉपर्टीज भी जनरली बहुत इंपॉर्टेंट होती है जब हम ऑप्टिकल वर्क्स के लिए जनरली मटेरियल्स को डिसाइड करते हैं। Then इसके बाद है next property which is the thermal property.
अब बच्चों थर्मल प्रॉपर्टी का क्या मतलब है? थर्मल प्रॉपर्टी का मतलब जब भी हम किसी एक मटेरियल के, के एनवायरनमेंट को या मटेरियल को हीट करते हैं एक पर्टिकुलर टेम्परेचर से दूसरे टेम्परेचर तक, यानी कि किसी एक मटेरियल के टेम्परेचर को हम या तो बढ़ाते हैं या कम करते हैं, तो उस टेम्परेचर वेरिएशन की वजह से जो प्रॉपर्टी वो मटेरियल शो करेगा उस प्रॉपर्टी को बोला जाता है थर्मल प्रॉपर्टी। थर्मल प्रॉपर्टी के एग्जाम्पल्स हैं जैसे कि कोफिशिएंट ऑफ थर्मल एक्सपेंशन या स्पेसिफिक हीट या हीट कैपेसिटी या thermal conductivity, thermal resistivity. These are the examples of the thermal properties. ठीक, नेक्स्ट प्रॉपर्टी है और लास्ट प्रॉपर्टी है हमारे Engineering Materials की, वो है टेक्नोलॉजिकल प्रॉपर्टीज। लास्ट प्रॉपर्टी है technological properties. This property is mainly concerned with the metals. Mainly metals के लिए ही ये प्रॉपर्टीज को यूज किया जाता है, फिर भी हम इसको डिस्कस कर रहे हैं। टेक्नोलॉजिकल प्रॉपर्टीज का मतलब कोई एक मेटल, कितना वो मेटल कास्टिंग करने के लिए सूटेबल है, कितना वो कोई मेटल वेल्डिंग करने के लिए सूटेबल है, किस, कितना एक मेटल के मशीन पार्ट्स बनाए जा सकते हैं। ये मेनली जो मैकेनिकल इंजीनियर्स है वो ज़्यादा रिलेट कर पाएंगे। सो, आप लोगों को मालूम होगा कि हम कोई भी, कोई भी अगर एक मेटल का बना हुआ बोल्ट ही डिस्कस करें या कोई भी मेटल की बनी हुई चीज़ की बात करें तो वो मेटल की बनी हुई चीज़ एक्चुअली में बनी होती है किसी एक मेटल से। तो उस मेटल को हम किस तरीके से बनाते हैं, हम उस मेटल को एक्चुअली में नेचुरल इंग्रेडिएंट या नेचुरल सोर्सेज से कलेक्ट करके उनको सेपरेट आउट करते हैं। उनको सेपरेट करने के बाद हम उनको हीट करते हैं हाई टेम्परेचर पे, मोल्टन स्टेट में कन्वर्ट करते हैं, then उनको प्रॉपर शेप दी जाती है by the process of casting. तो कास्टिंग करने के लिए कौन सा मेटल सूटेबल है, कितना सूटेबल है, सो उसके अकॉर्डिंग हम ये जो प्रॉपर्टीज़ के नाम ले रहे हैं ना, कास्टेबिलिटी, वेल्डेबिलिटी या इसके अलावा machine ability, these are the technological properties which are actually related to the metals. So ये सभी की सभी प्रॉपर्टीज़ हैं Engineering Materials की। इनमें से सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एज अ सिविल इंजीनियर आपको पढ़ना, वो है फिजिकल एंड MechanicalProperties.
सो, हम one by one physical and MechanicalProperties को डिस्कस करेंगे और फिर हमारा जाकर ये पूरा चैप्टर कंप्लीट होगा। लेकिन आप लोग को मैं एक, एक नोट बता दूं, आप लोग को इंपॉर्टेंट बात बता दूं कि इस पूरे चैप्टर का जो पीडीएफ है आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। सो, अब नेक्स्ट डिस्कस करते हैं PhysicalProperties को पहले। <clears throat> तो चलिए बच्चों, हम डिस्कस करने वाले हैं अब number one property which is important for the civil engineer, that is the physical property. जो आप देख ही रहे हैं सबसे ऊपर लिखा रखा है PhysicalProperty. PhysicalProperty में सबसे पहली प्रॉपर्टी जो हम डिस्कस करेंगे वो है, सबसे पहली प्रॉपर्टी है बल्क डेंसिटी। बल्क डेंसिटी का क्या मतलब है? It is a physical property. ये फिजिकल प्रॉपर्टी एक्चुअली में क्या डेजिग्नेट करती है, क्या बताती है, किस तरीके से हमें एक्चुअली में करैक्टरिस्टिक को डिफाइन करती है किसी एक engineering material के। फिजिकली अगर हम किसी एक पर्टिकुलर मटेरियल को देखते हैं उसकी नेचुरल स्टेट में, एज इट इज़ नेचर में जैसे वो पाया जाता है, तो उसका जितना भी मास होगा उस मास को जब हम उसके वॉल्यूम से डिवाइड कर देंगे, that particular property is known as the bulk density. Bulk density में ये बात याद रखिएगा कि किसी एक पर्टिकुलर मटेरियल की जो नेचुरल स्टेट में मास होगा उसको जब हम उसके वॉल्यूम से डिवाइड करते हैं, we get the bulk density. Bulk density में मास जो यूज किया जाता है as it is which is available in the nature, यानी कि which is included with the pores और द वॉइड्स। देन ये जो बल्क डेंसिटी की प्रॉपर्टी है which is a physical property, it is very very important for the various other type of other type of properties. जैसे कि किसी भी एक पर्टिकुलर मटेरियल की स्ट्रेंथ बतानी हो तो it depends mainly upon the bulk density. किसी भी एक पर्टिकुलर मटेरियल की कंडक्टिविटी बतानी हो तो it is also dependent upon the bulk density. किसी एक पर्टिकुलर मटेरियल की पोरोसिटी या किसी एक पर्टिकुलर मटेरियल के वाटर अब्जॉर्प्शन क्वालिटी बतानी हो तो वो डिपेंड होती है किसके ऊपर, बल्क डेंसिटी के ऊपर। That's why this property is very very important for a civil engineer. Now next property discuss करते हैं which is somewhat same like the bulk density. दूसरी प्रॉपर्टी है, दूसरी प्रॉपर्टी है डेंसिटी, सिंपल डेंसिटी। डेंसिटी का मतलब क्या है?
जब हम किसी एक पर्टिकुलर मटेरियल को, किसी एक सिंगल मटेरियल की बात कर रहा हूँ, जब भी कि नेचर में कोई मटेरियल पाया जाता है, उसकी नेचुरल स्टेट में जब कोई मटेरियल पाया जाता है तो वो प्योर नहीं होता, यानी कि होमोजीनियस नहीं होता, सिर्फ एक ही मटेरियल का बना नहीं होता। लेकिन जब हम डेंसिटी की बात करते हैं तो हम जब कोई डेंसिटी की बात करता है या डेंसिटी की बात करते हैं तो डेंसिटी में हम किसी एक मटेरियल की डेंसिटी फाइंड आउट करने की कोशिश करते हैं। डेंसिटी को क्यों फाइंड आउट करने की ज़रूरत पड़ी हमको? देखिए, नेचुरल स्टेट में किसी एक मटेरियल की डेंसिटी को डिफाइन करने का मतलब उसकी बल्क डेंसिटी फाइंड आउट करना। लेकिन जब हमको न्यूमेरिकल पर्पस के लिए या रिसर्च पर्पस के लिए किसी एक डेंसिटी को यूज़ करना होता था तो हम जनरली यूज़ करते हैं डेंसिटी को। तो डेंसिटी को हम जब यूज़ करते हैं तो उस पर्टिकुलर मटेरियल जिसकी हम डेंसिटी फाइंड आउट करने वाले हैं उसका homogeneous mass divided by the volume of that particular material is known as the density. This particular property is also very very important for the other type of properties, यानी कि ये प्रॉपर्टी भी बहुत इंपॉर्टेंट है जो डिपेंड करती है मेनली अदर प्रॉपर्टीज पे। ठीक, चलिए अब हम डिस्कस करेंगे थर्ड प्रॉपर्टी को जिसका नाम है डेंसिटी इंडेक्स। डेंसिटी इंडेक्स का क्या मतलब है? डेंसिटी इंडेक्स एक्चुअली में एक प्रॉपर्टी है which is the ratio of the bulk density of a material to that of the density of that material. This is known as the density index. अब डेंसिटी इंडेक्स का क्या मतलब है? एक्चुअली में किसी एक पर्टिकुलर मटेरियल की अगर हमें डेंसिटी इंडेक्स बताना हो तो डेंसिटी इंडेक्स का मतलब ये है कि किसी एक पर्टिकुलर मटेरियल की हमको जब एक डेंसिटी डिफाइन करनी हो उसकी नेचुरल स्टेट में, तो हम जनरली डेंसिटी इंडेक्स का यूज़ करते हैं। नेचुरल स्टेट में किसी भी एक पर्टिकुलर मटेरियल की डेंसिटी को डिफाइन करना हो या हमको एक्चुअली में कोरिलेट करना हो या एक कैटेगराइज करना हो तो हम डेंसिटी इंडेक्स का प्रयोग करते हैं। सो, यहाँ पर बात की जा रही है डेंसिटी इंडेक्स की, which is the ratio of the bulk density of a material to that of the density of that material. समझे बात? तो हमारी तीन प्रॉपर्टीज हो गई हैं। Now we will discuss about the fourth property which is the fire resistance.
फायर रेजिस्टेंस का आपको नाम से ही पता चल रहा होगा, जब कोई मटेरियल फायर को या आग को या हीट को रेजिस्ट करने की कोशिश करता है या जितना उसको रेजिस्ट कर पाता है, that shows the fire resistance of that material. जब हम किसी एक मटेरियल को हीट करते हैं और उस हीट की वजह से, उस फायर की वजह से जब वो मटेरियल अपनी स्ट्रेंथ या MechanicalProperties लूज कर दे तो बोला जाता है कि वो मटेरियल फायर रेजिस्टेंट नहीं है। समझे बात? So this particular property is very very important in case of the outbreak of the fire. यानी कि किसी एक घर में या किसी एक बिल्डिंग में आग लग जाती है तो उस आग की वजह से बहुत कैलेमिटीज़ हो सकती हैं, उस पर्टिकुलर बिल्डिंग में बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है। That's why this property is very very important to study the engineering materials. Then next property है केमिकल प्रॉपर्टी। केमिकल प्रॉपर्टी का क्या मतलब है या chemical resistance, sorry not chemical property, it is the chemical resistance. Chemical resistance का मतलब ये है when a material is actually shown और फेस्ड विद द, जब हम किसी एक मटेरियल को शो करते हैं किसी एक एसिड के सामने या किसी एल्कली के सामने या किसी गैसेस के सामने या किसी एक ऐसे लिक्विड के सामने which is contained with very harmful chemicals, तो उस पर्टिकुलर मटेरियल पे क्या इफेक्ट होगा उन केमिकल्स की वजह से, that shows the chemical resistance of the material. यानी कि वो मटेरियल कितना कैपेबल है उन केमिकल्स को अपने ऊपर इफेक्ट ना होने देने से। जैसे कि आपके घर में, आप अपने घरों में टाइल्स का प्रयोग करते हैं फ्लोर वर्क के लिए, तो फ्लोर पर ही ज़्यादातर कुछ ना कुछ आपसे गिर जाता है या स्पिल हो जाता है, या ग्लास में आप कुछ भरकर लेकर आए और ग्लास में से नीचे गिर गया, तो गिलास के धब्बे पड़ सकते हैं आपके फर्श पे, आपके जो फ्लोर है उसके ऊपर। तो that shows the chemical resistance of that particular material कि वो कितना उस पर इफेक्ट नहीं होने देता। जैसे कि आपने देखा होगा कि हमारे घर में ज़्यादातर जो टाइल्स हैं वो जल्दी ख़राब होती हैं, या तो किचन की या ख़राब होती हैं वॉशरूम की, क्योंकि वहीं पर ही ज़्यादातर केमिकली इंड्यूस्ड वाटर उन टाइल्स पर पड़ता है। जैसे कि आप साबुन वाला पानी या जो टॉयलेट आपकी टाइल्स पर गिरता है, या जो हम एक्चुअली में जो सिंक यूज़ करते हैं जिसमें हमको एक्चुअली में जो टॉयलेट का वर्क करना होता है, उस टॉयलेट वर्क में जो टॉयलेट का सिंक होता है वो जल्दी ख़राब हो जाता है।
जल्दी ख़राब हो जाता है या पीला पड़ जाता है। आपने देखा होगा कि उस टाइप के पर्पस के लिए जब हमको, जैसे कि एग्जांपल के तौर पर सीवर पाइपलाइंस जो होती हैं, या आपने देखा होगा कि जो एक्चुअली में बड़ी-बड़ी जो सीवर पाइपलाइंस के अलावा सैनिटरी वर्क्स के लिए जो पाइप्स यूज़ की जाती हैं वो जल्दी ख़राब हो जाती है, because बहुत ज़्यादा जो केमिकल्स हैं उनको, उनको कैरी करना होता है, तो उन केमिकल्स की वजह से उन पर इफ़ेक्ट ना हो तो उस पर्टिकुलर प्रॉपर्टी को बोला जाता है केमिकल रेजिस्टेंस। समझे बात को? तो कौन सा ऐसा मटेरियल है जो बेस्ट है केमिकल रेजिस्टेंस के लिए? Mainly chemically resistant material consider किया जाता है कंक्रीट को। कंक्रीट में भी आगे फर्दर प्रॉपर्टीज, आगे फर्दर टाइप्स होती हैं जिनमें जिस पर्टिकुलर कंक्रीट या सीमेंट के अंदर सिलिका कंटेंट सबसे ज़्यादा होता है, that particular cement और concrete is best suited for the chemical resistance. ठीक, अब नेक्स्ट प्रॉपर्टी की बात करते हैं जो है ड्यूरेबिलिटी। ड्यूरेबिलिटी का मतलब क्या है? ड्यूरेबिलिटी का मतलब ये है कि जब कोई एक मटेरियल, जब कोई एक मटेरियल बहुत ज़्यादा कैपेबल हो एटमॉस्फेरिक कंडीशंस को अपने ऊपर इफेक्ट ना होने देने पर, उस पर्टिकुलर मटेरियल को हम बोलते हैं ड्यूरेबल मटेरियल। यानी कि जब भी आप कोई घर बनाने के लिए या कोई बिल्डिंग बनाने के लिए आउटर में यानी कि बाहर एक्सपोजर में जो मटेरियल यूज़ करेंगे, that material should be durable. आप घर पर जो पेंट करवाते हैं उस पेंट पे आपने देखा होगा पेंट के डब्बे पर लिखा होता है ड्यूरेबल एंड वेदर रेजिस्टेंट या ऑल वेदर कोट, ऐसे अलग-अलग नाम से आपको पेंट बे-, बेचा जाता है, because उनके ऊपर ड्यूरेबल लिख देने से, ऑल वेदर लिख देने से या वेदर रेजिस्टेंट लिख देने से आप लोगों को एक एक्चुअली में सेंस ऑफ सिक्योरिटी महसूस होती है कि भाई ये हमारे घर को बचाएगा किससे, बाहरी जो फैक्टर्स हैं जैसे कि बारिश से, धूप से, हवा से, पानी से, अलग-अलग फैक्टर्स जो हमारे घर को ख़राब करते हैं या नुकसान पहुंचाते हैं उनसे बचाता है कौन, ये जो मटेरियल आप पेंट का यूज़ करते हैं। तो उसको ड्यूरेबल बनाने के लिए हम उसमें कुछ ना कुछ मटेरियल का यूज़ करते होंगे, या जो कंक्रीट हम यूज़ करते हैं घर बनाने के लिए वो भी कैसा होना चाहिए, डेंस होना चाहिए। डेंस का मतलब जिसकी डेंसिटी ज़्यादा हो, जो डेंस होगा that will be, यानी क्या होगा वो क्या होगा? ड्यूरेबल। तो इसीलिए यहाँ पर इस प्रॉपर्टी की बात की जा रही है, यानी कि ड्यूरेबिलिटी की। नाउ ड्यूरेबिलिटी की से ही मिलता जुलता एक और प्रॉपर्टी है जिसका नाम है, जिसका नाम है वेदर रेजिस्टेंस। वेदर रेजिस्टेंस से ही मिलता जुलता एक और प्रॉपर्टी है जिसको हम बोलते हैं फ्रोस्ट रेजिस्टेंस। तो यहाँ पर मैं आप लोगों को बताता हूँ, हम बात कर रहे हैं फ्रोस्ट रेजिस्टेंस की। पहले फ्रोस्ट रेजिस्टेंस का मतलब क्या है? फ्रोस्ट का मतलब फ्रीज होना, यानी कि जम जाना। अगर आपने घर कंस्ट्रक्ट करना है एक ऐसी लोकेशन पे जहाँ पर बर्फ़बारी पड़, बर्फ़बारी होती हो या बर्फ़ पड़ती हो, तो उस ठंडे इलाके में बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं कि जो आप मटेरियल यूज़ करेंगे कंस्ट्रक्शन वर्क के लिए, जैसे कि कंक्रीट, तो उस कंक्रीट में हमको यूज़ करना पड़ता है क्या? वाटर। तो जो वो वाटर है वो उस पर्टिकुलर कंक्रीट में सैचुरेटेड कंडीशन में कंक्रीट को रखेगा। उस सैचुरेटेड स्टेट में जब वो रहेगा तो वो जो कंक्रीट है हार्ड होने से पहले ही जम जाएगा due to the, due to the low temperature. तो उस फ्रोस्ट एक्शन की वजह से जब आपका जो पानी है उस कंक्रीट के अंदर वो जम जाएगा, जैसे ही टेम्परेचर थोड़ा सा इन्वायरमेंट का हाई होगा, इंक्रीज करेगा, तो वो जो वाटर था सैचुरेटेड कंडीशन में वो पिघलने लगेगा। फिर जब रात होगी या जब टेम्परेचर फिर से लो होगा तो फिर वो पानी जम जाएगा। आप लोग ये जानते हैं कि पानी को जमने के लिए, यानी कि कंक्रीट को अपनी स्ट्रेंथ गेन करने के लिए मैक्सिमम टू मैक्सिमम लगभग हमें 10 घंटे का समय देना होता है, यानी कि उसके फाइनल सेटिंग टाइम तक हमको सीमेंट के या कंक्रीट के फाइनल सेटिंग टाइम तक उसकी मैक्सिमम स्ट्रेंथ एक्चुअली में जो, जो लगभग मिनिमम रिक्वायर्ड स्ट्रेंथ उसकी अचीव होती है 10 घंटे तक। तो 10 घंटे तक हमें उसको छेड़छाड़ उसके साथ नहीं करनी होती। तो 10 घंटे से पहले अगर वो हार्ड ही ना हो पाए, अगर उसके अंदर का जो वाटर है वो इवेपोरेट या एक्चुअली में हाइड्रेट ही ना हो पाए, उसकी हाइड्रेशन ही ना हो पाए वाटर की, तो यहाँ पर साफ-साफ ये पता चल रहा है कि ये जो टेम्परेचर है उस एनवायरनमेंट का जो एक्चुअली में कम हो रहा है, ज़्यादा हो रहा है with in a stipulated time, उसकी वजह से हमारे कंक्रीट या हमारे स्ट्रक्चर पे फ़र्क पड़ेगा। तो वहाँ पर एक प्रॉपर्टी काम में आ रही है जिसको बोला जाता है फ्रोस्ट रेजिस्टेंस, यानी कि जो आप कंक्रीट या जो आप सीमेंट यूज़ करेंगे that should be, that should be frost resistant, या जो भी मटेरियल आप यूज़ करना चाहेंगे उस पर्टिकुलर सिचुएशन में that should be frost resistance, यानी कि फ्रोस्ट रेजिस्टेंट होना चाहिए उस पर्टिकुलर टेम्परेचर वेरिएशन को झेलने के लिए। This property is known as the frost resistance. ठीक, अब फ्रोस्ट रेजिस्टेंस से ही थोड़ा सा मिलता जुलता एक और प्रॉपर्टी है जिसको हम बोलते हैं वेदर रेजिस्टेंस। सबसे पहले मैंने बात की ड्यूरेबिलिटी की। ड्यूरेबिलिटी के बाद मैं बात कर रहा था किसकी, फ्रोस्ट रेजिस्टेंस की। ड्यूरेबिलिटी का मतलब है कि जो हर तरीके के वेदर में, हर तरीके के एटमॉस्फेरिक कंडीशंस में जो एक्चुअली में अच्छा मटेरियल माना जाएगा उसको हम ड्यूरेबल मटेरियल बोलेंगे, यानी कि उसकी ड्यूरेबिलिटी प्रॉपर्टी अच्छी है। फिर हमने बात की फ्रोस्ट रेजिस्टेंस की, यानी कि ठंडे इलाके में जहाँ पे बर्फ़ पड़ती हो, जहाँ पे कम टेम्परेचर रहता हो, उस पर्टिकुलर लोकेशन में जब किसी एक मटेरियल की रेजिस्टेंस अच्छी होती है उसको बोला जाता है फ्रोस्ट रेजिस्टेंस। अब हम बात कर रहे हैं वेदर रेजिस्टेंस की। वेदर रेजिस्टेंस का मतलब ये है कि जब कभी एक मटेरियल को फ्रीक्वेंटली वेट और ड्राई कंडीशंस में रहना हो तो उस पर्टिकुलर सिचुएशन में कितना वो मटेरियल उस वेट और ड्राई कंडीशंस को रेजिस्ट करने में सक्षम है, उसको बोला जाएगा वेदर रेजिस्टेंट मटेरियल। एग्जाम्पल के तौर पे आपके घर में जो किचन का जो किचन का एरिया है वो ज़्यादातर गीला होता रहता है, सूखता भी है, गीला होता रहता है, सूखता भी है, तो वहाँ पर फ्रीक्वेंटली वेटिंग और ड्राइंग कंडीशंस रहती हैं। या आपके बाथरूम में वेट और ड्राई कंडीशंस रहती हैं, या जहाँ पर अपने हाथ धोते हैं सिंक में, वहाँ पर वेट और ड्राई कंडीशंस रहती हैं। तो उस पर्टिकुलर सिचुएशन में आप लोगों को जो मटेरियल यूज़ करना है that should be weather resistant. समझे बात को? Then अब हम बात करेंगे नेक्स्ट प्रॉपर्टी की। हमने स्टार्टिंग में ही एक प्रॉपर्टी के बारे में डिस्कशन किया था जो थी फायर रेजिस्टेंस। फायर रेजिस्टेंस के अकॉर्डिंग ही एक और प्रॉपर्टी है जिसका नाम एक्चुअली में फायर रेजिस्टेंस, जैसे फायर को रेजिस्ट करने वाली जो प्रॉपर्टी है एक मटेरियल की उसको बोला जाता है फायर रेजिस्टेंस। तो उसी के अकॉर्डिंग एक और प्रॉपर्टी है रिफ्रैक्टोरीनेस। उसी के अकॉर्डिंग एक प्रॉपर्टी है रिफ्रैक्टोरीनेस। रिफ्रैक्टोरीनेस का मतलब क्या है कि हम जब भी किसी एक पर्टिकुलर मटेरियल को बहुत देर तक अगर हाई टेम्परेचर में रहने देते हैं तो उस हाई टेम्परेचर को भी अगर वो कोई मटेरियल झेल जाए तो उसको बोला जाएगा रिफ्रैक्टरी मटेरियल। जैसे कि silicon carbide is a example of a refractory material. यानी कि अगर आप सिलिकॉन कार्बाइड को हीट करेंगे और उस हाई टेम्परेचर में हीट कर रहे हैं जिसमें कि बाकी मटेरियल तो पिघल जाते हैं, उस मटेरियल में आपने सिलिकॉन कार्बाइड को रखा भी और काफ़ी देर तक रखा तो भी उस सिलिकॉन कार्बाइड जैसे मटेरियल को कोई इफेक्ट ना हुआ, तो वो जो प्रॉपर्टी है उस पर्टिकुलर मटेरियल की वो बोला जाता है रिफ्रैक्टोरीनेस। समझे बात को? तो हम ये जो प्रॉपर्टी है इसको कहाँ पर यूज़ करते हैं या इस प्रॉपर्टी को किन मटेरियल्स में ढूंढा जाता है? उन मटेरियल्स में रिफ्रैक्टोरीनेस को ढूंढा जाता है जिन मटेरियल्स को जनरली यूज़ किया जाता है अवन बनाने के लिए या भट्टी बनाने के लिए, या हम जनरली इनको यूज़ करते हैं जो बड़े-बड़े इंसिनरेटर्स होते हैं उनके लिए। ठीक, अब हम बाकी प्रॉपर्टीज़ के बारे में डिस्कशन करते हैं वन बाय वन, जो कि हैं फिजिकल प्रॉपर्टी। टोटल 18 प्रॉपर्टीज़ हैं फिजिकली जिनके बारे में हम डिस्कस कर रहे हैं। तो अभी हमारी 9 और आई थिंक 10 प्रॉपर्टीज़ हो गई हैं, बाकी प्रॉपर्टीज़ के बारे में भी डिस्कस कर लेते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे नेक्स्ट प्रॉपर्टी को जिसका नाम है हिग्रोस्कोपिसिटी। हिग्रोस्कोपिसिटी का मतलब है कि अगर हम कोई एक मटेरियल उसको नेचुरली किसी एक एनवायरनमेंट में रख दें तो वो एयर में जो वाटर ड्रॉपलेट्स या वाटर वेपर्स प्रेजेंट हैं उनको एब्जॉर्ब ना करे, तो उस पर्टिकुलर प्रॉपर्टी को हम बोलेंगे कि वो मटेरियल हिग्रोस्कोपिक नहीं है। लेकिन अगर वो मटेरियल नेचर में या जो इन्वायरमेंट में वाटर ड्रॉपलेट्स या वाटर वेपर मौजूद हैं अगर उसको वो एब्जॉर्ब कर लेता है तो उस पर्टिकुलर मटेरियल को बोला जाएगा हिग्रोस्कोपिक। आपने कभी देखा होगा कि वाटर बॉटल्स जो जनरली आप खरीद कर लेकर आते हैं उनके अंदर एक छोटा सा पैकेट होता है जिसको बोलते हैं सिलिका जेल। तो वो जो सिलिका जेल है उन बोटल्स में क्यों डाला जाता है? ताकि कोई भी मॉइस्चर अगर उस बोतल के अंदर हो तो वो उसको एब्जॉर्ब कर ले। That's why वो जो सिलिका जेल का जो पैकेट होता है that is a hygroscopic material. अब हिग्रोस्कोपिक किसी एक पर्टिकुलर मटेरियल का होना अलग-अलग कंडीशंस पे भी डिपेंड करता है कि कितना वो मटेरियल एक्चुअली में पोरस है, यानी कि उसका जो एक्चुअली में फिजिकल उसका जो स्ट्रक्चर है उस पर डिपेंड करता है, जो एक्चुअली में इन्वायरमेंटल टेम्परेचर है वाटर वेपर्स का उस पर भी डिपेंड करता है। सो वेरियस फैक्टर्स हैं जैसे कि रिलेटिव ह्यूमिडिटी, उन पर डिपेंड करता है हिग्रोस्कोपिक होना किसी एक पर्टिकुलर मटेरियल का।
अगर आप सिंपल ये बोले कि भाई ये एक मटेरियल हिग्रोस्कोपिक है, लेकिन आप ये कह नहीं सकते कि वो उस पर्टिकुलर कंडीशन में मॉइस्चर को एब्जॉर्ब करेगा या नहीं करेगा, बिकॉज प्रॉपर कंडीशंस होनी चाहिए हिग्रोस्कोपिक उस पर्टिकुलर मटेरियल के होने के लिए। जैसे कि अगर आप नमक खरीद कर लेकर आते हैं, उस नमक को अगर आप एक पर्टिकुलर इन्वायरमेंट में एज इट इज़ खुला छोड़ देते हैं तो that will absorb the moisture, यानी कि उसके लम्स बन जाएंगे। ऐसे ही आपने देखा होगा कि सीमेंट का जो एक बैग हम खरीद कर लेकर आते हैं, उस सीमेंट के बैग को एक या दो दिन के लिए अगर आप बाहर छोड़ दो एक खुले इन्वायरमेंट में, तो दैट पर्टिकुलर मटेरियल सीमेंट का will absorb the moisture from the environment, जिसकी वजह से उसमें लम्स बन जाते हैं, जिसकी वजह से उसकी एक्चुअली में क्या हो जाती है, हाइड्रोलिक प्रॉपर्टी शो होने लगती हैं। That's why that particular material जो इन्वायरमेंट से मॉइस्चर अब्जॉर्ब कर लेता है पर्टिकुलर कंडीशन में आकर, उसको बोला जाता है हिग्रोस्कोपिक। ठीक, नेक्स्ट प्रॉपर्टी है पोरोसिटी। नेक्स्ट प्रॉपर्टी है पोरोसिटी। पोरोसिटी एक्चुअली में एक पर्टिकुलर मटेरियल की प्रॉपर्टी है जो ये बताती है कि एक मटेरियल के वॉल्यूम में कितने डिग्री तक उसमें, कितने डिग्री तक उसमें पोर्स या वॉइड्स प्रेजेंट हैं। यानी कि अगर हमको पोरोसिटी डिफाइन करना हो तो porosity is defined as, porosity is defined as the ratio of the volume of the voids divided by the volume of that particular material. समझे बात को? दैट पर्टिकुलर प्रॉपर्टी और that particular ratio of the material is known as the porosity. Porosity बहुत इंपॉर्टेंट है किसी भी एक पर्टिकुलर मटेरियल की डेंसिटी को डिफाइन करने के लिए, किसी भी एक मटेरियल की वाटर एब्जॉर्प्शन को डिफाइन करने के लिए। यहाँ पर water absorption is also a physical property. Physical property में हम बात कर रहे हैं अब किसकी, पोरोसिटी के बाद वाटर एब्जॉर्प्शन की ही। वाटर एब्जॉर्प्शन का मतलब क्या है कि जब हम किसी एक पर्टिकुलर मटेरियल की बात करें, अगर हम उसको वाटर में डिप करके रख दें तो वो वाटर अगर एब्जॉर्ब करे और उसको रिटेन करके रखे तो that is harmful characteristic that a particular material is showing. यानी कि जो आपका घर है, जिस भी मटेरियल का जो वो बना होगा तो उस पर बारिश पड़ेगी, उस बारिश की वजह से अगर वो मटेरियल उस बारिश को एब्जॉर्ब कर लेगा और उसको रिटेन करके रखेगा तो that is harmful for your structure. That's why water absorption is another physical property. Water absorption को मेजर कैसे किया जाता होगा, यानी कि वाटर एब्जॉर्प्शन को मेजर कैसे किया जाता है, यानी कि उसको कैसे क्वांटिफाई किया जाता है कि ये इतनी वाटर एब्जॉर्प्शन हो गई है आपके इस मटेरियल की, वो कैसे फाइंड आउट करते हैं?
वाटर एब्जॉर्प्शन को फाइंड आउट करने के लिए हम वेट में डिफरेंस फाइंड आउट करते हैं, यानी कि एक मटेरियल को वाटर के अंदर डिप करेंगे, पहले उसका वेट मेजर कर लेंगे, फिर उसको वाटर में डिप करेंगे एक दिन के लिए या जितने भी टाइम ड्यूरेशन के लिए, फिर उसका वेट मेजर किया जाएगा। तो वहाँ से हमको मालूम चलेगा कि कितना इस पर्टिकुलर मटेरियल की वाटर एब्जॉर्प्शन प्रॉपर्टीज़ हैं। समझे बात को? चलिए नेक्स्ट प्रॉपर्टी अब डिस्कस करते हैं जिसका नाम है वाटर परमिएबिलिटी। वाटर परमिएबिलिटी का मतलब ये है कि जब कोई मटेरियल अपने अंदर से वाटर को पास होने देता है, that property of the material is known as the water permeability. जब हम किसी एक मटेरियल को अगर आपके ऐसे ऐसे समझ लीजिए कि आपने अपने घर की छत बनाई, उस छत पे बारिश का पानी इकट्ठा होता है, बारिश का पानी पड़ता है, तो बारिश का पानी अगर उसमें से पास करेगा तो that will lead to the dripping of water from your from your terrace, यानी कि आपकी छत के, घर की छत से पानी नीचे गिरेगा आपके बेड के ऊपर, आपके ऊपर। तो that particular property is very harmful for your house. So यहाँ पर वाटर परमिएबिलिटी कई जगह पर आपके लिए फ़ायदेमंद भी होती है, लेकिन ये जो प्रॉपर्टी वो मटेरियल शो करता है that is known as the water permeability. अब हम ऐसे ही फिजिकल प्रॉपर्टी और है जिसके बात करेंगे जिसका नाम है स्पालिंग रेजिस्टेंस। स्पॉलिंग रेजिस्टेंस का मतलब ये है कि जब किसी एक पर्टिकुलर इन्वायरमेंट में टेम्परेचर वेरिएशंस बहुत ज़्यादा होती हैं, जैसे कि गर्मियों के दिनों में, जैसे अगर कोई रेगिस्तानी रेगिस्तानी इलाका है या जहाँ पर बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ती है तो रात के समय पर वहाँ पर ठंड हो जाती है। तो दिन के समय पर बहुत गर्मी पड़ती है एक्यूटली, और जैसे ही रात होती है तो ठंड हो जाती है। तो ये जो टेम्परेचर वेरिएशन है एक ही दिन में, उसको झेलने के लिए वो मटेरियल कैपेबल होना चाहिए। जैसे कि आपने अपने घर में आरसीसी स्ट्रक्चर्स को यूज़ किया, यानी कि आरसीसी को यूज़ किया आपके कंक्रीट स्ट्रक्चर को बनाने के लिए, तो उस कंक्रीट में आपने लाजमी सी बात है स्टील को भी यूज़ किया होगा। तो स्टील और आपके कंक्रीट की जो कोफिशिएंट ऑफ थर्मल एक्सपेंशन है वो अलग-अलग होगी। तो कोफिशिएंट ऑफ थर्मल एक्सपेंशन अलग-अलग होने की वजह से क्या होगा कि सीमेंट जो कंक्रीट है वो अलग एक्सपैंड करेगा due to the temperature variation या कॉन्ट्रैक्ट करेगा due to the temperature variation. ऐसे ही स्टील भी कॉन्ट्रैक्ट या एक्सपैंड करेगा। तो उनमें जो वेरिएशन है that will lead to the failure of the particular structure. So इसी पर्टिकुलर फेलियर को जब कोई मटेरियल कैपेबल होता है रेजिस्ट करने में तो उसको बोला जाता है स्पालिंग रेजिस्टेंस। ठीक, नेक्स्ट प्रॉपर्टी है स्पेसिफिक हीट। नेक्स्ट प्रॉपर्टी है स्पेसिफिक हीट। अब स्पेसिफिक हीट का मतलब क्या है, यहां पर मैं लिख देता हूं what is the meaning of the specific heat. आपने सुना भी हो शायद। यहां पर heat capacity is equal to M C delta T. ये इक्वेशन शायद आप लोगों ने अपने स्कूल टाइम में सुनी होगी, जिसमें this H is, what is this, quantity of heat, quantity of heat supplied to a material. What is this M? M is the mass of the material. M is the mass of material. M is the mass of material. C is the specific heat. जिस प्रॉपर्टी की हम बात कर रहे हैं उसको बोला जा रहा है यहां पर specific heat. C is the specific heat. What is this delta T? Delta T is the change in temperature. Delta T is the change in temperature. अब यहाँ पर जब हम C को कैलकुलेट करेंगे तो यहाँ पर क्वांटिटी ऑफ हीट को हमें डिवाइड करना होगा किसके साथ, मास ऑफ द मटेरियल और चेंज इन टेम्परेचर के साथ, तो हमें मिल जाएगा स्पेसिफिक हीट। ये तो फॉर्मूला वाइज बताने का तरीका है स्पेसिफिक हीट को, लेकिन एक्चुअली में स्पेसिफिक हीट होता क्या है? Specific heat is a physical property जो हमें ये बताती है कि किस मटेरियल को, जब एक मटेरियल को आप हीट करें एक डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर के लिए तो उसमें आपको कितनी हीट सप्लाई करनी पड़ेगी। यानी कि एक, एक यूनिट मास के एक मटेरियल को, यूनिट मास मतलब एक किलो के मटेरियल को एक डिग्री टेम्परेचर, टेम्परेचर बढ़ाने के लिए आपको कितनी हीट सप्लाई करनी पड़ी। That shows the specific heat capacity. That shows the specific heat capacity of a material. यानी कि अगर आपको एग्जाम्पल के तौर पर बताना हो कि बताओ स्पेसिफिक हीट यहाँ पर स्टील की ज़्यादा होगी या वुड की ज़्यादा होगी। एक लकड़ी है एक मेरे हाथ में, एक है वुड, तो यहाँ पर स्पेसिफिक हीट किसकी ज़्यादा होगी? तो आप यहाँ पर पहले देखिए स्पेसिफिक हीट यहाँ पर क्या होगा। Specific heat will be equal to H upon M into delta T. यहाँ पर एच की क्या यूनिट्स होती हैं, जूल्स।
और एम की क्या यूनिट्स होती हैं? न्यूटन। डेल्टा टी की क्या यूनिट्स होती हैं? डिग्री सेल्सियस। तो this is the units of the of the specific heat, यानी कि joules per newton degree Celsius. यहाँ पर बच्चों ये चीज़ ध्यान से सुनिए कि कितनी हीट आपको सप्लाई करनी पड़ी एक डिग्री सेल्सियस एक किलो के मटेरियल में लाने के लिए। अब देखो, अगर आप बात करें स्टील की, तो स्टील जल्दी से हीट हो जाता है, यानी कि बहुत कम हीट उसको सप्लाई करनी पड़ेगी एक डिग्री। यहाँ पर समझ लो कि आपने जो स्टील लिया है और वुड लिया है, लकड़ी ली है, दोनों सेम वेट के हैं, यानी कि उनका भार सेम है। तो यहाँ पर उनकी अगर आप स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी बताना चाहें तो यहाँ पर जो स्टील होगा उसकी स्पेसिफिक हीट कम होगी as compare to the wood, because wood is a insulator. उसको हीट सप्लाई करने में, यानी कि वो ज, आपको लगेगा कि यार ये कैसी बात बोल रहे हैं सर, लकड़ी तो जल जाती है आग से, बिल्कुल, लेकिन वो जो हीट है वो थोड़ा देर से पकड़ती है, उसके जो पार्टिकल्स हैं वुड के, उसको टाइम लगता है हीट सारे के सारे तक पहुंचने के लिए, यानी कि उसमें थ्रू आउट एक डिग्री एक डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर इंक्रीज होने में थोड़ा समय लगेगा, यानी कि थोड़ी ज़्यादा हीट आप लोगों को सप्लाई करनी पड़ेगी। That's why specific heat of the wood is more than the steel. ठीक है जी। अब नेक्स्ट प्रॉपर्टी की बात करते हैं जिसका नाम है, जिसका नाम है, इसको मैं एक बार रब कर देता हूं। बहुत सिंपल सिंपल है प्रॉपर्टीज, इसलिए इनको मैं बोर्ड पर लिखकर आपको नहीं बता रहा हूं, आपको एज it is बताकर ही काफ़ी कुछ समझ आ रहा होगा, इनको लिखने की ज़रूरत नहीं है। आप लोगों को वेल मेंटेन्ड नोट्स पीडीएफ में यहाँ पर मिल जाएंगे, आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं, देख सकते हैं कि वही सारा कंटेंट है जो मैं यहाँ पर आपको बोलकर बता रहा हूँ, समझा रहा हूँ। अब बात कर रहे हैं हीट कैपेसिटी की। यहाँ पर स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी की बात हुई, now we will talk about the heat capacity. Heat capacity क्या होती है? हीट कैपेसिटी का मतलब अगर आप किसी एक मटेरियल को हीट सप्लाई करते हैं तो कितनी उस पर्टिकुलर मटेरियल की कैपेसिटी है उस पर्टिकुलर हीट को एब्जॉर्ब करने की, तो वो बताता है heat capacity of that material. जैसे कि अगर आप बात करें एक पर्टिकुलर वाटर जो एक कंटेनर में भरा हुआ है, तो वो जो वाटर है वो कितना हीट को एब्जॉर्ब कर सकता है, that shows कि कितनी उस पर्टिकुलर वाटर की हीट एब्जॉर्ब करने की कैपेसिटी है। ठीक, then यहाँ पर अगर सेम आपको मैं एग्जाम्पल के तौर पर बताऊं कि आपके पास, आपके पास मिट्टी है उस मिट्टी के जो पार्टिकल्स हैं, छोटे-छोटे पार्टिकल्स हैं, यानी कि वो उसका सरफेस एरिया बहुत ज़्यादा है, यानी कि छोटे, ये जो आप देख रहे हैं, मान लो कि ये मिट्टी के पार्टिकल्स हैं जिनको मैंने तीन हिस्सों में तोड़ दिया, तीन हिस्सों में तोड़ दिया। अब इसको जब मैं हीट करूंगा तो इसकी जो हीट कैपेसिटी है दैट विल बी लेस, यानी कि एक एक पार्टिकल ही अपनी जो हीट की कैपेसिटी है उसको बहुत जल्दी अचीव कर लेगा। ठीक, सभी के सभी हीट कैपेसिटी को पार्टिकल सेम टाइम पे अचीव करेंगे तो इनकी हीट कैपेसिटी कम होगी। लेकिन जब उसको हम एक <coughs> एक ही मटेरियल में कंबाइन रखेंगे तो उसके पार्टिकल्स में हीट पहुंचने में समय लगेगा, उसकी हीट की कैपेसिटी उसी के अकॉर्डिंग ज़्यादा होगी। समझे बात को? इसका मतलब मैं ये बोल रहा हूँ कि अगर आप, अगर आप एक बड़े एरिया को हीट करेंगे तो उसकी हीट कैपेसिटी ज़्यादा होगी, छोटे एरिया को हीट करेंगे तो उसकी हीट कैपेसिटी कंपैरेटिवली कम होगी। समझे बात को? नेक्स्ट प्रॉपर्टी है फिजिकल प्रॉपर्टी, जिसकी हम बात करेंगे वो है यहाँ पर, जिसको हम लास्ट प्रॉपर्टी कंसिडर कर सकते हैं हमारे इस पर्टिकुलर टॉपिक की, दैट इज PhysicalProperties में, जिसका नाम है जिसका नाम है सैचुरेशन या कोफिशिएंट ऑफ सैचुरेशन। अब कोफिशिएंट ऑफ सैचुरेशन का सबसे पहला पॉइंट जो आप लोगों को याद रखना है, it is the ratio of, यहां पर लिख देता हूं, coefficient of saturation. It is the ratio of compressive strength, compressive strength in saturated condition to that of compressive strength of that material in the driest condition. यानी कि coefficient of saturation is defined as the ratio of the compressive strength of a material in the saturated state to that of the compressive strength of that material in the dry state. ये जो प्रॉपर्टी है कोफिशिएंट ऑफ सैचुरेशन हमें क्या बताती है? इसका मतलब ये है कि अगर हम किसी एक मटेरियल को अगर हम सैचुरेट करते हैं वाटर से, तो क्या उसकी कंप्रेसिव स्ट्रेंथ या उसकी स्ट्रेंथ पे कुछ वेरिएशन आती है? जैसे कि अगर आप किसी मेटल की बात करें या किसी एक ग्लास की बात करें या किसी डेंस मटेरियल की बात करें, तो वो जो मटेरियल है अगर उसको आप वाटर से सैचुरेट करेंगे तो उसकी कंप्रेसिव स्ट्रेंथ में कोई फ़र्क नहीं आएगा। दैट मीन्स उसका कोफिशिएंट ऑफ सैचुरेशन लगभग एक के बराबर होगा, यानी कि यूनिटी के बराबर होगा। लेकिन अगर यही अगर आप बात करें क्ले के बारे में, क्ले के बारे में, मिट्टी के बारे में बात करें तो उस क्ले का जो स्ट्रेंथ है इन द ड्राई स्टेट वो कुछ ना कुछ स्ट्रेंथ होता है, लेकिन जैसे ही उसको आप वाटर से सैचुरेट करते हैं तो उसकी जो कंप्रेसिव स्ट्रेंथ है इट बिकम्स ज़ीरो। आप जानते होंगे सॉइल मैकेनिक्स में आप पढ़ा भी होगा आप लोगों ने, आप पढ़ेंगे कि जो क्ले है उसकी सैचुरेटेड कंडीशन में जो कंप्रेसिव स्ट्रेंथ है it becomes zero at a particular saturated condition. तो उस पर्टिकुलर केस में कोफिशिएंट ऑफ सैचुरेशन कितना होगा? ज़ीरो। तो यहाँ पर इस पर्टिकुलर केस में हमें कोफिशिएंट ऑफ सैचुरेशन इस प्रॉपर्टी का एप्लीकेशन नज़र आ रहा है, यानी कि अलग-अलग मटेरियल का कोफिशिएंट ऑफ सैचुरेशन अलग-अलग होता है। इट डिपेंड्स कि उसको जब आप सैचुरेट करते हैं तो उसकी जो कंप्रेसिव स्ट्रेंथ है वो कितनी आती है। उसकी कंप्रेसिव स्ट्रेंथ सैचुरेटेड कंडीशन में जब आप डिवाइड कर देते हैं ड्राई स्टेट से तो उससे आप लोगों को मालूम चल जाता है कोफिशिएंट ऑफ सैचुरेशन। ठीक, यहाँ पर आप लोगों के ये जो PhysicalProperties हैं they are complete. Now we will discuss the next type of properties that are the MechanicalProperties of the engineering materials. <clears throat> So now अब हम डिस्कस करेंगे MechanicalProperties of the engineering materials. MechanicalProperties मैं आप लोगों को पहले ही बता चुका हूँ। MechanicalProperties of the material are those properties which actually are shown by the material when the material is subjected to the external load. जब भी आप किसी एक मटेरियल पे एक्सटर्नली लोड अप्लाई करोगे तो उसके अकॉर्डिंग, उसके अगेंस्ट जो मही-, जो मटेरियल बिहेवियर शो करता है उस बिहेवियर को बोला जाता है मैकेनिकल प्रॉपर्टी ऑफ द मटेरियल। उसी में सबसे पहली प्रॉपर्टी है जो हम डिस्कस करने वाले हैं, उसका नाम है स्ट्रेंथ। अब स्ट्रेंथ की बात की जाए बच्चों तो जनरली आप खुद ही, खुद ही सोच कर देखो, आपके घर में जो स्ट्रक्चर है, जो आपका घर है, वो किन किन मेन कंपोनेंट से मिलकर बना है। कॉलम्स और बीम्स। मेनली कॉलम्स और बीम से मिलकर ही घर बनता है या कोई भी बिल्डिंग या कोई भी स्ट्रक्चर बनता है। तो उस कॉलम का मेनली क्या पर्पस होता है? To carry the compressive load. और बीम का क्या फंक्शन होता है? To carry the bending moment. तो बेंडिंग मोमेंट को जब वो बीम कैरी करती है, तो बेंडिंग मोमेंट को जब भी कोई बीम कैरी करती है तो उस बेंडिंग मोमेंट की वजह से उस बीम में टेंशन और कंप्रेशन डेवलप होता है, जिसको हम बेंडिंग टेंसाइल स्ट्रेस या बेंडिंग कंप्रेसिव स्ट्रेस बोलते हैं। उसी के अकॉर्डिंग या फर्दर जब बेंडिंग ज़्यादा हो जाती है किसी भी बीम में तो उसकी वजह से टोर्जन भी डेवलप होती है लेटरल डायरेक्शन में। तो ये अलग-अलग तरीके के एक्चुअली में फोर्सेस हैं जो एक्सटर्नली किसी एक मेंबर पे लगते हैं, जिसके अगेंस्ट उस पर्टिकुलर मटेरियल में स्ट्रेंथ भी होनी चाहिए। तो जनरली जब भी हम किसी एक मटेरियल को कंप्रेस करते हैं, जैसे कि ये सामने आपके मान लीजिए कि कोई एक कॉलम है बिल्डिंग का, तो इस पे जब कंप्रेसिव लोड लगेगा तो इस कंप्रेसिव लोड को रेजिस्ट करने के लिए इसके अंदर एक प्रॉपर्टी होनी चाहिए जिसको मैकेनिकल प्रॉपर्टी बोलते हैं, and that mechanical property is known as the compressive strength. ऐसे ही एक और स्ट्रेंथ होती है, जब भी किसी एक मटेरियल को, मान लीजिए आपके घर में कोई फ़ैन होगा, तो उस फ़ैन को आपने एक पर्टिकुलर पाइप से हैंग कर रखा होगा, तो उस पर्टिकुलर पाइप में कोई ना कोई टेंशन कैरी करने वाली स्ट्रेंथ होगी, तो उस पर्टिकुलर पाइप की उस स्ट्रेंथ को बोला जाएगा टेंसाइल स्ट्रेंथ, जो कि एक मैकेनिकल प्रॉपर्टी है। ऐसे ही आपने ब्रिज देखे होंगे, सस्पेंशन ब्रिजेस, या आपने अलग-अलग प्रकार के मेंबर देखे होंगे जिनको हम एक्चुअली में खींचते हैं। खींचने का मतलब उसको टेंशन अप्लाई करते हैं। जैसे कि अगर मैं एक इस तरीके से आपको बताऊं कि यहाँ पर, यहाँ पर देखिएगा कि ये कोई एक मेंबर है, wait a second, let's say कि यहाँ पे हमने इस प्रकार से हमने कोई एक इस तरीके से कोई प्लेट लगा रखी है, इस प्लेट के साथ कोई एक मेंबर कनेक्टेड है, यहाँ पर कोई एक मेंबर कनेक्टेड है। This member is made, these both members are made up of steel, steel के बने हुए हैं। तो यहाँ पर हमको बोल्ट लगाने पड़ेंगे, यहाँ पर हमको बोल्ट लगाने पड़ेंगे। और यहाँ पर अगर हम इसको खींचते हैं, यहाँ पर कोई लोड अप्लाई किया जाता है, जैसे कि आपने देखा होगा पार्क में जो झूले लगे होते हैं उन पे जब कोई बच्चा बैठता है तो उस पे भी टेंशन लगती है। आप जब भी किसी एक पर्टिकुलर मशीन पे जाकर हैंग करते हैं पुलअप करने के लिए तो उस पे भी टेंशन लगती है। ऐसे बहुत सारे आप लोगों को एग्जाम्पल्स मिल जाएंगे जिन पे टेंसाइल लोड लगता है, उसके अगेंस्ट जिस मटेरियल पे आप हैंग कर रहे हैं उसमें टेंसाइल स्ट्रेंथ होनी चाहिए। तो यहाँ पर आपको ये मालूम चला कि जो स्ट्रेंथ है एक प्रकार की होती है जिसको हम बोलते हैं compressive strength, which is shown by the material against the compressive load. एक होती है tensile strength which is shown by the material against the tensile load. ऐसे ही बेंडिंग स्ट्रेंथ होती है, ऐसे ही एक टोर्शनल स्ट्रेंथ होती है। These are the strength shown by the material against the respective type of the load. समझे बात को? चलिए अब हम दूसरी प्रॉपर्टी की बात करेंगे which is a mechanical property and that is the, that is the, हम नेक्स्ट प्रॉपर्टी की बात करते हैं, that is the impact strength.
इसको मैं मिटा देता हूं। सो नेक्स्ट प्रॉपर्टी जिसकी हम बात करेंगे उसका नाम है इम्पैक्ट स्ट्रेंथ। इम्पैक्ट स्ट्रेंथ एक मटेरियल की प्रॉपर्टी है which is shown by that particular material when the material is subjected to the load suddenly. यानी कि आपने एक पर्टिकुलर मटेरियल बनाया, उस मटेरियल पे सडनली कोई लोड आकर गिर गया, तो उस पर्टिकुलर मटेरियल में वो क्षमता होनी चाहिए उस सडनली अप्लाइड लोड को कैरी करने की या उसको झेलने की। एग्जाम्पल के तौर पे जिन बिल्डिंग्स में लिफ्ट प्रोवाइड की जाती है, तो खुदा ना खास्ता कभी ऐसा हो, लेकिन अगर वो लिफ्ट की जो वायर है अगर वो टूट जाए, जिस पे टेंशन लग रही है, टेंसाइल लोड लग रहा है, मान लेते हैं कि उस पर्टिकुलर वायर में इतनी टेंसाइल स्ट्रेंथ नहीं थी और वो वायर टूट गई और टूट के नीचे जाकर गिरेगी किसी एक पर्टिकुलर फ्लोर पे, तो उस पर्टिकुलर फ्लोर का जो मटेरियल है वो ऐसा होना चाहिए जो उस पर्टिकुलर इम्पैक्ट लोड को कैरी कर सके। सो, यहाँ पर अगर, अगर वो मटेरियल जो उस फ्लोर का बना होगा उस इम्पैक्ट लोड को कैरी करने के लायक होगा, तो उसकी इम्पैक्ट स्ट्रेंथ उस पर्टिकुलर लोड से ज़्यादा होगी जो इम्पैक्टफुली उस पर अप्लाई होगा। समझे बात को? सो, यहाँ पर बात आती है सेकंड प्रॉपर्टी की, जिसका नाम मैंने अभी बताया आपको, यहाँ पर लिखा भी हुआ है, that is the impact strength. Now अब हम नेक्स्ट प्रॉपर्टी की बात करेंगे which is the mechanical property, that is creep. किसकी बात करेंगे? क्रीप। अब क्रीप क्या है? क्रीप का हिंदी में मतलब होता है रेंगना, यानी कि धीरे धीरे रेंगना। अब creep is a mechanical property. अब दोस्तों क्रीप का मतलब ये है, वेट अ सेकेंड, आप लोग को अभी बताता हूं इसका प्रैक्टिकल डेमोन्स्ट्रेशन। क्रीप की एक्चुअली में पहले तो मैं डेफिनेशन बता दूं। Creep is defined as a time dependent deformation in a material when the load is constant. यानी कि मटेरियल के अंदर की एक डिफॉर्मेशन है लोड की वजह से, लेकिन वो लोड कांस्टेंट है। एग्जाम्पल के तौर पर समझिएगा कि आपने किसी एक पर्टिकुलर बेंच पे बैठे हुए हैं, ये कोई एक बेंच है मान लेते हैं, ये आप बेंच के ऊपर बैठे हुए हैं और आपका कुछ ना कुछ वेट है, तो वेट जैसे ही आपने, जैसे ही आप इस बेंच के ऊपर बैठेंगे तो ये बेंच क्या करेगा, डिफ्लेक्ट कर जाएगा, इस तरीके से, इस तरीके से डिफ्लेक्ट कर जाएगा, कुछ ना कुछ डिफॉर्म होगा ये पर्टिकुलर बेंच। बेंच किसी ना किसी मटेरियल का बना हुआ है, जैसे ही आप उस पर बैठे वैसे ही वो डिफॉर्म हो गया, यानी कि बेंड हो गया। अब क्या होगा कि आपका वेट तो उतना ही है जितना है, आपका वेट अचानक से तो डिफरेंट चेंज नहीं हो जाएगा, तो आपके वेट की वजह से जो उस पर्टिकुलर बेंच में फर्दर डिफॉर्मेशन आएगी with the, with the duration of the time, with the time, वो ड्यूरेशन, वो उस पर्टिकुलर डिफॉर्मेशन को आप बोलेंगे क्रीप। या एग्जाम्पल के तौर पर आप ऐसे समझ लीजिए कि मेरे हाथ की कोई ना कोई कैपेसिटी है इस पर्टिकुलर बोतल को होल्ड करके रखने की, तो इस बोतल मैं पहले तो अपने हाथ को ऐसे कर लेता हूँ, जैसे ही इस पर कुछ बोतल मैंने पकड़ी तो ये थोड़ा सा नीचे आ जाएगा, तो इतनी इसमें डिफॉर्मेशन होगी जैसे ही मैंने हाथ में बोतल पकड़ी। तो अब इस पर्टिकुलर बोतल का वेट कांस्टेंट है। अब इस पर्टिकुलर बोतल को मैं कितनी देर तक होल्ड करके रख सकता हूँ, मेरे हाथ की कुछ ना कुछ तो कैपेसिटी होगी ना। तो विद द पर्टिकुलर टाइम, यानी कि जैसे जैसे टाइम बीतेगा मेरा हाथ अपने आप अपने आप नीचे आता जाएगा। तो टाइम के रिस्पेक्ट में जो कांस्टेंट लोड की वजह से डिफॉर्मेशन होती है उसको बोला जाता है क्रीप। अब ये जो क्रीप है ना, ये ऑलमोस्ट हर मटेरियल में होता है। जिन मटेरियल में नहीं होता उनमें एक्चुअली में होता है, लेकिन बहुत बहुत निग्लिजिबल। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर कंक्रीट या कास्ट आयरन या स्टील, इनमें बहुत कम क्रीप डिफॉर्मेशन होती है विद रिस्पेक्ट टू टाइम। लेकिन अगर आप टेम्परेचर इंक्रीज करें, by the increase in temperature, यानी कि इन्वायरमेंटल उस पर्टिकुलर मटेरियल के टेम्परेचर को अगर इंक्रीज किया जाए तो क्रीप डिफॉर्मेशन जल्दी हो जाता है एज कंपेयर टू जब उसको टाइम लगेगा। एग्जाम्पल के तौर पे अगर हम बात करें पॉलीमर मटेरियल्स की, पॉलीमर मटेरियल्स की अगर हम बात करें तो पॉलीमर मटेरियल्स में नॉर्मली रूम टेम्परेचर पर ही उसमें क्रीप डिफॉर्मेशन आने लग जाती हैं। और अगर हम स्टील की बात करें तो लगभग 300 डिग्री सेल्सियस पे जाकर उसमें जो क्रीप डिफॉर्मेशंस आने लगती हैं। कंक्रीट में 100 डिग्री सेल्सियस पे क्रीप डिफॉर्मेशंस आने लगती हैं। लेकिन अगर उनका टेम्परेचर ना बढ़ाया होता तो काफ़ी समय लग जाता उनकी क्रीप डिफॉर्मेशन को आने में। समझे बात को? That means कि creep deformations depend upon the temperature of the material. अब हम बात करेंगे next type of mechanical property, that is the abrasion. Abrasion क्या है? यहां पर लिखा हुआ है, wait a second.
नेक्स्ट प्रॉपर्टी जिसकी हम बात कर रहे हैं उसका नाम है अब्रेशन। अब्रेशन का मतलब क्या? What is the meaning of abrasion? Abrasion is defined as the resistance of a material against the scratch और अगेंस्ट द वियर। यानी कि अगर आप किसी एक मटेरियल को रब करते हैं कोई एक हार्ड मटेरियल से, तो क्या होगा, उस मटेरियल का कुछ ना कुछ सरफेस क्या होगा, उस पर खरोच आएगी। तो उस पर्टिकुलर खरोच को रेजिस्ट करने के लिए जो रेजिस्टेंस वो मटेरियल शो करेगा उसको बोला जाएगा अब्रेशन रेजिस्टेंस या abrasive resistance. This is the mechanical property of the material. ये जो प्रॉपर्टी है अब्रेशन की, ये कहाँ पर एक्चुअली में यूज़ में आती है? जब हमको कोई मटेरियल फ्लोर पर्पस के लिए यूज़ करना हो तो जनरली आप देखते हैं कि घर में हमको चलने की आदत नहीं होती पैर उठाकर, तो हम पैर घसीट कर चलते हैं और कई बार हमारे जूतों में क्या लगा होता है, मिट्टी लगी होती है, तो मिट्टी की वजह से आपके चेहरे पे कोई मिट्टी रगड़े तो आपके चेहरे पर खरोच आ जाएगी। वैसे ही आपके फ्लोर्स पर भी खरोच आ सकती है या आती है। तो आपके फ्लोर का जो मटेरियल है that should be abrasive, यानी कि उस खरोच को, उस पर्टिकुलर वियर एंड टीयर को झेलने लायक होना चाहिए। That particular property of the material of the floor is known as the abrasion resistance. अब अब्रेशन के साथ मिलता जुलता एक और प्रॉपर्टी है जिसको हम बोलते हैं wear. What is the meaning of wear? यहां पर लिखा हुआ है सामने आपके, what is the meaning of wear. Wear actually में सेम जैसे अब्रेशन होता है वैसे ही वियर होता है, लेकिन अब्रेशन एक्चुअली में कब काम आता है या कब एक्चुअली रोल प्ले करता है, when a particular material is subjected to the compressive load as well as the impact load. जब भी आप किसी एक मटेरियल पे कंप्रेसिव लोड अप्लाई करते हैं और इम्पैक्टफुली अप्लाई करते हैं तो उसकी वजह से जो एक्चुअली में उस पर्टिकुलर मटेरियल पे खरोच आती है या जो अब्रेशन होता है उसको रोकने के लिए जो प्रॉपर्टी शो करता है वो मटेरियल, उसको बोला जाता है वियर रेजिस्टेंस। एग्जाम्पल के तौर पर, एग्जाम्पल के तौर पर जब भी हमको रेलवे की जो पटरी है, रेलवे की जो पटरी है या जो रोड का सरफेस है जिस मटेरियल से बना होता है या जो रेलवे की पटरी जिस मटेरियल की बनी होती है, that should be wear resistant. Wear resistant का मतलब जो आपकी रेल है या जो ट्रेन है उसका बहुत भार होता है, या जो रोड के ऊपर व्हीकल्स चलते हैं उनका भी बहुत वेट होता है, तो उस वेट का कंप्रेसिव लोड उस मटेरियल पे पड़ेगा जिस मटेरियल का रोड या रेलवे लाइंस बनी होंगी।
तो उस कंप्रेसिव लोड को रोकने के लिए और अचानक से जब ब्रेक लगाएगा कोई व्हीकल या ट्रेन तो उसकी वजह से क्या होगा, अचानक से क्या होगा, खरोच लगेगी उस पटरी पे या रोड सरफेस पे। तो उस खरोच को झेलने लायक होगा अगर वो मटेरियल, तो उसको हम बोलेंगे wear resistant. And that wear, wear में और अब्रेशन में आप लोगों को फ़र्क I hope समझ आया होगा। वियर एक्चुअली में ज़्यादा इम्पोर्टेंट है हमारे सिविल इंजीनियर्स के लिए जब उस पे, जब हम रोड सरफेस के लिए या रेलवे लाइंस की बात करते हैं। लेकिन अगर हमें फ्लोर पर्पस के लिए बात करनी हो तो वी यूज़ द टर्म और we use the property which is known as abrasion. तो अब्रेशन और वियर के बारे में I hope you are understood. Now we will talk about the next property that is elasticity. अब हम इलास्टिसिटी, प्लास्टिसिटी और ब्रिटलनेस के बारे में बात करेंगे। सो, यहाँ पर अब हम बात करने जा रहे हैं किसके बारे में, इलास्टिसिटी के बारे में। सो, बच्चों इलास्टिसिटी का मतलब क्या है? इलास्टिसिटी का मतलब देखिएगा कि अगर मैं किसी एक मटेरियल पे लोड अप्लाई करता हूं तो लोड अप्लाई करने पर क्या होगा, वो मटेरियल डिफॉर्म करेगा, कुछ ना कुछ उसमें, उसकी शेप में या उसकी डायमेंशन में कुछ ना कुछ डिफॉर्मेशन आएगी। जैसे कि अगर मैं इस पर्टिकुलर मटेरियल को खींचता हूं एक लोड अप्लाई करने पर, तो इस पर कुछ ना कुछ खिंचाव आएगा, तो उस खिंचाव को यहाँ पर डिफॉर्मेशन बोला जा रहा है उसकी शेप में या उसकी डायमेंशन पे, लेट से, ठीक। तो वो जो डिफॉर्मेशन आई, उस पर्टिकुलर डिफॉर्मेशन को हम कब इलास्टिक डिफॉर्मेशन बोलेंगे, कब प्लास्टिक डिफॉर्मेशन बोलेंगे, यही मैं आप लोगों को अब समझाने वाला हूं इन MechanicalProperties में। सो, सबसे पहले बात करते हैं इलास्टिक प्रॉपर्टी की। इलास्टिक प्रॉपर्टी जो है मटेरियल की, ये कब प्ले यानी कि कब काम में आती है, when a material is subjected to external load and that material is subjected to some kind of deformation and when the load is removed, when the load, when the applied load is removed, that material when regain its original shape and dimension, that deformation in the material is known as the elastic deformation. यानी कि एग्जाम्पल के तौर पर समझिए, यहाँ पर लेट्स से कि ये कोई एक पर्टिकुलर मटेरियल है या कोई एक ब्रिज है। आपने देखा होगा ब्रिज पे, ब्रिज पे जब आप खड़े होते हैं, फ्लाईओवर पे जब भी आप ब्रिज पे खड़े होते हैं तो आप देखते हैं कि उसके ऊपर से जैसे ही व्हीकल्स गुजर रहे हैं तो वो ब्रिज हिलता है, इलास्टिकली उसमें डिफॉर्मेशंस आती हैं। होता क्या है कि जैसे ही इस पे कोई लोड अप्लाई करेंगे हम, तो this particular मेंबर और structure will deform by a some amount. जो इसमें इसके शेप में या इसके डायमेंशन, इसकी जो डायमेंशंस है उसमें कुछ ना कुछ डिफॉर्मेशन आएगी। जैसे ही आपने ये लोड को रिमूव किया, जैसे ही आपने इस लोड को हटाया, एक्सटर्नली अप्लाइड लोड को हटाया, तो ये जो डिफॉर्मेशन है वापस रीगेन हो जाएंगी, यानी कि ये कंप्लीटली रिमूव हो जाएंगी। This particular deformation is known as the elastic deformation. लेकिन जब आप कोई लोड जो आपने अप्लाई किया वो एक पर्टिकुलर लिमिट में होना चाहिए, यानी कि इस मटेरियल के एक लिमिट होगी, उस लिमिट में अगर आप उसको अप्लाई करेंगे तो वो जो उसकी डिफॉर्मेशन है वो रीगेन कर जाएगी, यानी कि बिल्कुल रिमूव हो जाएगी। लेकिन अगर आपने जो लोड अप्लाई किया वो एक लिमिट से ज़्यादा अप्लाई कर दिया, उस लिमिट को बोला जाता है इलास्टिक लिमिट। जैसे एक लिमिट से ज़्यादा आपने अप्लाई कर दिया तो क्या होगा कि ये जो मटेरियल है ये डिफॉर्म तो होगा, और जैसे ही आपने लोड को रिमूव किया जिसको आपने इलास्टिक लिमिट से ज़्यादा अप्लाई कर दिया था, तो ये अपनी ओरिजिनल शेप और डायमेंशन रीगेन नहीं कर पाएगा, इसमें कुछ ना कुछ डिफॉर्मेशन रिटेन्ड रह जाएगी। उस पर्टिकुलर डिफॉर्मेशन को बोला जाएगा प्लास्टिक डिफॉर्मेशन, या उस पर्टिकुलर प्रॉपर्टी को मटेरियल की बोला जाएगा प्लास्टिसिटी। समझे बात को? इलास्टिसिटी और इलास्टिक डिफॉर्मेशन समझ गए, प्लास्टिसिटी और प्लास्टिक डिफॉर्मेशन समझ गए। अब ये जो एक्चुअली में MechanicalProperties हैं, इनको हम स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल सब्जेक्ट में बहुत डिटेल में विद न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स, हम डिटेल में विद ग्राफ्स समझेंगे। लेकिन यहाँ पर मैं ज़्यादा डीप में कंसेप्ट के नहीं जा रहा हूँ because आप कंफ्यूज हो जाओगे। यहाँ पर जितनी ज़रूरत है मैं उतना ही आप लोगों को बता रहा हूँ, ठीक। अब यहाँ तक बात हुई। अब मैं बात करने जा रहा हूँ किसकी, यहाँ पर आपको डिफरेंस पूछना चाह रहा हूँ। What is the difference between elastic deformation and ideal elastic deformation? Elastic deformation और ideal elastic deformation, what is the meaning of these two terms? इनका मतलब क्या है? इलास्टिक डिफॉर्मेशन का मतलब है कि जब भी आपने किसी एक मटेरियल पे लोड अप्लाई किया तो जैसे ही लोड अप्लाई किया तब ही थोड़ी ना वो डिफॉर्म कर जाता है। आपने देखा होगा कभी आप चेयर पे बैठते हैं या आप किसी बेंच पे बैठते हैं तो क्या होता है कि वो बेंच पे अगर आप एक एक बंदा बैठता है उस पर तो वो एज इट इज़ जैसा है वो वैसा ही रहेगा, लेकिन जब उस पर दो या तीन बंदे बैठ जाएंगे तो वो डिफ्लेक्ट करना स्टार्ट करेगा या डिफ्लेक्ट होगा। लेकिन आपने जैसे ही लोड अप्लाई किया तब तो थोड़ी ना वो डिफ्लेक्ट हुआ था, या उसमें जो डिफ्लेक्शन आई वो बहुत निग्लिजिबल थी, ना के बराबर। लेकिन जब आपने उस उस पर लोड अप्लाई किया और ज़्यादा, तब उसमें डिफ्लेक्शंस दिखनी स्टार्ट हो गई। तो उन डिफ्लेक्शंस को बोला जाता है एक्चुअली में इलास्टिक डिफॉर्मेशंस। लेकिन आइडियल डिफॉर्मेशन क्या है? व्हेन ये जो दोनों की दोनों डिफॉर्मेशंस वो डिफॉर्मेशंस हैं, जैसे ही आप लोड को रिमूव करते हैं मटेरियल अपनी ओरिजिनल शेप और डायमेंशन रीगेन कर लेते हैं। ये दोनों की दोनों डिफॉर्मेशंस वही हैं इलास्टिक। लेकिन आइडियल इलास्टिक डिफॉर्मेशन का मतलब ये है कि जैसे ही आपने मटेरियल पे कोई भी अमाउंट का लोड अप्लाई किया तो मटेरियल सडनली डिफॉर्म हो गया, यानी कि अप्लाई करते ही डिफॉर्म हो गया और आपने जैसे ही लोड को रिमूव किया वो अपनी ओरिजिनल पोजीशन पे आ गया। उसको बोलते हैं आइडियल इलास्टिक डिफॉर्मेशन। समझे बात? अब नेक्स्ट प्रॉपर्टी है MechanicalProperties जिसकी मैं बात करूंगा, उसका नाम है ब्रिटलनेस। अब नेक्स्ट प्रॉपर्टी जिसकी मैं बात करने वाला हूं उसका नाम है ब्रिटलनेस। अब बच्चों ब्रिटलनेस का मतलब क्या है? ब्रिटलनेस का मतलब when a body when subjected to external load, उस एक्सटर्नल लोड की वजह से जब मटेरियल सडनली फ्रैक्चर कर जाता है या फेल कर जाता है या टूट जाता है, उस पर्टिकुलर फेलियर को बोला जाता है brittle failure. When there is no sign of warning in the material before failure, तो उस पर्टिकुलर प्रॉपर्टी को मटेरियल की बोला जाता है ब्रिटलनेस, या उस फेलियर को बोला जाता है ब्रिटल फेलियर। ये जो प्रॉपर्टी है ये कौन से मटेरियल शो करते हैं? जनरली आपने देखा होगा कांच, कांच को अगर आप उसको उस पर धक्का लगाएंगे तो वो अचानक से टूट जाएगा। अगर आप कंक्रीट की बात करें तो कंक्रीट भी कुछ ऐसा ही होता है, अचानक से ब्रिटल फेलियर होता है कंक्रीट में। इसीलिए कंक्रीट के अंदर ब्रिटल फेलियर ना हो, हम उसके अंदर स्टील की बनी हुई बार्स को डालते हैं। आपने देखा होगा कि अगर आपके घर में सिर्फ कंक्रीट का बना हुआ स्ट्रक्चर होता तो क्या होता कि जैसे ही उसमें कुछ ना कुछ क्रैक आते तो वो अचानक से टूट जाता और आपको भागने का मौका भी ना मिलता, यानी कि कुछ साइन वार्निंग का मिलता ही नहीं और वो अचानक से टूट जाता और आपके ऊपर छत आगे गिर जाती। इसीलिए उस पर्टिकुलर मटेरियल में, कंक्रीट में हमको टेंसाइल स्ट्रेंथ यानी कि उसकी डक्टिलिटी बढ़ाने के लिए, डक्टाइल स्ट्रेंथ बढ़ाने के लिए हमने उसके अंदर स्टील रोड्स को डालते हैं। समझे बात को? तो ब्रिटलनेस के जस्ट ऑपोजिट एक प्रॉपर्टी होती है डक्टिलिटी। ब्रिटलनेस आप समझ चुके हैं, ductility just opposite of the brittleness का जस्ट ऑपोजिट होता है क्या? डक्टिलिटी। यानी कि अगर आप एक मटेरियल पे लोड अप्लाई करते हैं और उस लोड अप्लाई करने पर क्या होता है कि मटेरियल गेट गेट्स इलोंगेटेड, यानी कि उसमें बहुत ज़्यादा आप लोगों को पहले से ही मालूम चलता है कि हाँ इसमें डिफॉर्मेशंस आने लग गई हैं। तो that particular material when get deformed due to the externally applied load by a some amount is known as the ductile material. तो ये जो elastic material, plastic material, ideal elastic material, इन सभी को हम एक्चुअली में डक्टाइल मटेरियल्स बोलते हैं। Ductile materials, elastic materials is the same thing, ठीक है जी। सो, अब हम बात करेंगे नेक्स्ट प्रॉपर्टी की, जिसका नाम है, लगभग सभी प्रॉपर्टीज़ के बारे में हमने डिस्कस कर लिया है, जस्ट दो प्रॉपर्टीज़ रह गई हैं। सबसे पहली है फटीग। फटीग का मतलब क्या है? यहाँ पर अब हम बात कर रहे हैं फटीग के बारे में। अब fatigue strength is a strength of a material, यानी कि अगर आप बोलें कि एक मटेरियल की स्ट्रेंथ है सम अमाउंट, यानी कि मान लो एक यूनिट है स्ट्रेंथ की, यहाँ पर 100 किलो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर मान लेते हैं, this is the strength of a particular material. Material कौन सा? मान लेते हैं कि आपके घर की जो छत है उस छत का, या आपके घर पे जो एक कॉलम आपने रूम में प्रोवाइड किया है उस कॉलम की स्ट्रेंथ है 100 किलो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, ठीक। अब 100 किलो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर ऊपर आपने कोई भी छत, आपने ऊपर कोई भी स्टोरी नहीं है घर के ऊपर, एक ही सिंगल स्टोरी घर है, इसके ऊपर कोई भी ऊपर से लोड नहीं लग रहा, और इसकी स्ट्रेंथ कितनी है कॉलम की, 100 किलो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। अब आपके घर के जस्ट बैक साइड क्या है कि कंस्ट्रक्शन वर्क लगा हुआ है और वो यूज़ कर रहे हैं वाइब्रेटर का, तो उस वाइब्रेटर की वजह से क्या होगा, वाइब्रेशंस इंड्यूस होंगी आपके उस कॉलम में। कॉलम में कभी भी 100 किलो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर तक का एक्सटर्नली अप्लाइड लोड नहीं लगेगा, लेकिन repeated cycles of load are getting on this particular column, यानी कि इस पर 50 किलो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर का ये जो लोड है, या इससे कम या इससे थोड़ा सा हल्का सा ज़्यादा, लेकिन यहाँ तक कभी भी नहीं आ सकता। लेकिन ये 50 किलो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर तक का जो लोड है ये रिपीटेड साइकिल्स में वाइब्रेशंस की फॉर्म में अप्लाई हो रहा है हमारे इस कॉलम पे, क्योंकि बैक साइड पे कोई वाइब्रेशंस इंड्यूस कर रहा है किसी वाइब्रेटर्स के थ्रू, क्योंकि कोई काम लगा हुआ है पीछे।
तो हो सकता है कि हमारा वो जो कॉलम है उसमें क्रैक आ जाए, उसमें कुछ ना कुछ फेलियर आ जाए। तो उस पर्टिकुलर, उस पर्टिकुलर स्ट्रेंथ को, उस पर्टिकुलर प्रॉपर्टी को मटेरियल की बोला जाता है फटीग, थकना। यानी कि उस वाइब्रेशन से वो मटेरियल थक गया और थकने की वजह से उसमें क्रैक आ गया और क्रैक के बाद वो फेल कर गया। तो that particular strength of that particular material is known as the fatigue strength, जो कि कैसे डिफाइन करेंगे आप? It is defined as the minimum number of repeated और vibratory cycles that are required by the material such that a material fails below its original strength. समझे बात को? तो इस टाइप की प्रॉपर्टी को बोला जाता है फटीग स्ट्रेंथ। इनकी जो डेफिनेशंस हैं एग्जैक्टली और जो मेन कंसेप्ट है इनके बारे में, वो सब कुछ आप लोगों को पीडीएफ में मिल जाएगा। आप डिस्ट्रिक्ट, डिस-, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। सो, अब हम बात करेंगे लास्ट प्रॉपर्टी की, जिसका नाम है hardness. Hardness is the last property that we are discussing in the mechanical property. हाँ, इसके अलावा और भी बहुत सारी प्रॉपर्टीज़ हैं जो हम एक्चुअली में MechanicalProperties में डिस्कस करते हैं, लेकिन उनको हम और डिटेल में डिस्कस करेंगे, जो कि हम यहाँ पर अभी डिस्कस नहीं कर सकते हैं because they are actually technical terms in terms of the MechanicalProperties, जिसको हम स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल सब्जेक्ट में ही डिस्कस करेंगे। समझे बात को? सो, यहाँ पर अभी के लिए समझ लीजिए कि हम अब लास्ट प्रॉपर्टी डिस्कस कर रहे हैं which is the mechanical property and that is hardness. So आपके सामने है हार्डनेस। हार्डनेस के बारे में बात किया जाए तो जब भी किसी एक मटेरियल को हार्डर मटेरियल से या किसी एक स्ट्रॉन्ग मटेरियल से आप स्क्रैच करने की कोशिश करते हैं तो उस मटेरियल पे अगर निशान पड़ जाए तो वो बताता है कि मटेरियल हार्ड नहीं है। तो एक मटेरियल की उस स्क्रैच को रेजिस्ट करने की जो कैपेसिटी है उसको बोला जाता है हार्डनेस। समझे बात को? एक्चुअली में हार्डनेस को मेजर कैसे किया जाता है? When a particular material is scratched by a harder material, तो उस मटेरियल पे अगर कोई भी निशान नहीं आता तो that particular material is known as the hard material. या हम उसको बोल सकते हैं material is having the property of hardness. या आपको एग्जाम्पल के तौर पर बताऊं, आपके फ़ोन पे जो कवर आप लगवाते हैं वो मटेरियल एक्चुअली में कैसा मटेरियल होता है? हार्ड मटेरियल। यानी कि आपके हाथों पे कई बार मिट्टी लगी हो तो आप अपना फ़ोन चला रहे हैं तो उस पर स्क्रैच पड़ जाते हैं, या या आप उसको काफ़ी समय तक यूज़ करते जा रहे हैं तो उस पर स्क्रैच ना पड़े, that means जो कवर आपने लगाया था वो बहुत ज़्यादा हार्ड है। That shows कि वो एक ऐसे मटेरियल का बना हुआ है which is a which is having the property of hardness. ऐसे ही अगर हमको हार्डनेस को एक्चुअली में मेजर करना हो तो उसके लिए हम एक स्केल का यूज़ करते हैं जिसको बोला जाता है मोह स्केल, मोहस स्केल। यहाँ पर मैं लिख देता हूँ मोहस स्केल। ये एक स्केल है जो जनरली यूज किया जाता है स्टोन मटेरियल की हार्डनेस को एक्चुअली में मेजर करने के लिए या उनको क्लासिफाई करने के लिए, उनको एक कैटेगरी में डालने के लिए हम मोस स्केल का यूज़ करते हैं, which is a scale of 10 stones, यानी कि 10 प्रकार के स्टोन्स हैं, उनकी इंक्रीजिंग ऑर्डर में हार्डनेस की वैल्यूज़ दी गई हैं। ज-, सबसे ज़्यादा हार्डेस्ट मटेरियल इस मोस स्केल्स के अकॉर्डिंग बताया गया है डायमंड, और सबसे कम हार्डेस्ट मटेरियल बताया गया है कौन सा, talc, T A L C, talcum. समझे बात को? सो, इसका पूरा जो टेबल है वो मैं आप लोगों को शो कर देता हूँ। So this is the complete Mohs scale. आप देख सकते हैं इंक्रीजिंग ऑर्डर में हार्डनेस की वैल्यूज ऑफ द मटेरियल। समझे बात को? अब इसी प्रकार से हमने सारी की सारी MechanicalProperties को डिस्कस कर लिया है। इससे पहले हमने PhysicalProperties को डिस्कस किया था। नाउ अब सभी की सभी प्रॉपर्टीज़ मैकेनिकल और फिजिकल हम डिस्कस कर चुके हैं। उससे पहले हमने ये जाना था कि engineering Materials की कौन-कौन सी प्रॉपर्टीज़ होती हैं। अब बात आती है कि इस पर्टिकुलर चैप्टर से कौन-कौन से क्वेश्चंस पूछे गए हैं प्रीवियस ईयर में और किस तरीके से हम उन क्वेश्चंस को सोल्व करेंगे। सो मैं सभी के सभी क्वेश्चंस को लास्ट में ऐड कर दूंगा स्लाइड्स के थ्रू, आप उन क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर सकते हैं। आपको मैंने सारा पढ़ा दिया है, आप एक बार पीडीएफ से गो थ्रू हो जाइएगा जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, और फिर उसके बाद आप अपने क्वेश्चंस कर सकते हैं। ठीक, सो आज के वीडियो लेक्चर को यहीं पर समाप्त करते हैं। So thank you everyone for listening me. God bless you always.